Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो आज शुरू करते हैं। आज हम लोग social pharmacy का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर थर्ड है ना, जिसके अंदर हम लोग nutrition and health जो टॉपिक पढ़ रहे हैं, बेसिक टॉपिक है, सब लोग इसके बारे में सब कुछ जानते हैं। आज और भी ज्यादा बेसिक बातें होने वाली हैं। लास्ट टॉपिक को थोड़ा छोड़ दिया जाए, लेकिन लास्ट टॉपिक भी बहुत आसान होगा उन बच्चों के लिए, यानी कि टॉपिक नंबर फाइव, जो बच्चों ने जेनेटिक इंजीनियरिंग क्लास ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ रखी है। बात बाकी सारे क्या है, अपने जानने वाली चीजें हैं, बस थोड़ी सी चीजें उसमें एक्स्ट्रा होगा। फैक्ट साइंटिफिकली हमें चीजें समझनी है। जैसे मैं हमेशा बताता आया हूं, social pharmacy जर्नल चीज है, आपका बेसिक नॉलेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग कितनी अच्छी है बस समझ लेना है एक बारी, और एक ही बार में एग्जाम हमारा एग्जाम के लिए तैयारी हो जाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग food safety की, ठीक है। तो क्या है food safety? यानी कि जो खाना खा रहे हैं वो सेफ हो। क्या समझे इस food safety से? ठीक है, हम सबको पता है food safety क्या है, खाना साफ सुथरा होना चाहिए, गंदगी में नहीं होना चाहिए, हाथ धुल के खाओ वगैरह वगैरह, सारी बातें सब कुछ पता है। लिखेंगे कैसे, थोड़ा वो देख लेते हैं। Food safety is scientific discipline. Scientific discipline है। साइंटिफिक डिसिप्लिन का मतलब एक साइंटिफिक तरीका है, तौर तरीका है कि किस तरीके से फूड की सेफ्टी की जाए साइंटिफिकली, है ना। डिस्क्राइबिंग हैंडलिंग, कैसे हैंडल करना है, कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे स्टोर करना है food in a way that prevent food borne illness, जिससे कि खाने से होने वाली जो बीमारियां उससे बचा सके, है ना, जो प्रिवेंट करेगा। तो साइंटिफिकली हम लोग कैसे उसको बनाएं, कैसे उसको प्रिपेयर करें, कैसे उसको स्टोर करें। नो डाउट हम लोगों का जो बनाते हैं घरों में वो लगभग साइंटिफिकली होता है सब कुछ, लेकिन कुछ बातें हमें यहां समझनी है। This include several routines, इसके अंदर कई सारे रूटीन्स है that should be followed, जो हमको फॉलो करने हैं to avoid potentially severe health hazard, जिससे कि जो होने वाले हेल्थ हजार्ड हैं वो हमें ना हो, ठीक है। तो food safety क्या है? साइंटिफिक डिसिप्लिन, साइंटिफिक तौर तरीका है कि किस तरीके से हमें उसे हैंडल करना है, प्रिपेयर करना है और स्टोरेज करना है, जिससे कि बीमारियां ना हो खाने से होने वाली, है ना। अब खाना खुला रखा हुआ है, बीमारियां तो होगी। अब हम सबको पता है ये बात, क्या ना। पहले क्या था हमें पता नहीं था, आज से चले जाएं सौ साल पहले तो खाना खुला पड़ा है, खा के बीमार हो गए, पता नहीं था कि मक्खियां बैठ जाती है, मक्खी की टांगे है ना, टांगों में जर्म्स होते हैं जो गंदी जगह बैठती है, उसकी वजह से खाना क्या होता है, खराब हो जाता है। ये बातें पता नहीं थी पहले, अब पता है हमको। There will always be food safety hazards, यहाँ पे हमेशा क्या होता है, food safety के हजार्ड्स होते हैं, कोई नुकसान होते हैं, but they can be controlled, है ना। अगर फूड सेफ, सेफ्टी ना अपनाई जाए तो हजार्ड्स, उससे कुछ नुकसान हो सकते हैं, but they can be control, उनको हम कंट्रोल कर सकते हैं if you understand, अगर आप समझते हैं how food become contaminated. अगर आपको यह बात पता है कि खाना कैसे कंटेमिनेटेड का मतलब होता है दूषित हो जाना, कोई चीज उसके अंदर पड़ जाना जिससे बीमारियां हो सकती हैं, बैक्टीरिया वायरस वगैरह कुछ भी।
तो खाना कैसे कंटेमिनेट होता है, अगर ये बात हमको पता है, and how to prevent this happening, और इस कंटेमिनेशन को हम लोग कैसे बचा सकते हैं, तो हम लोग food safety के हजार्ड से होने वाली बीमारियों से बच सकते हैं। अब why is food safety important, तो ऑब्वियसली बात है, एक लाइन में बोलोगे सब बीमार नहीं होंगे, हेल्थ भी अच्छी रहेगी, ठीक है, खाना भी खराब नहीं होगा, तो बहुत सारी चीजें आती हैं। आओ देखते हैं। फूड बॉर्न, पैदा होने वाली, खाने से पैदा होने वाली बीमारियां, इज ए प्रिवेंटेबल, इनको रोका जा सकता है, and under reported public health problem, है ना, ये प्रिवेंटेबल है, रोका जा सकता है। And under reported, under reported मतलब क्या है, खाने food safety को ना अपनाते हुए बहुत ज्यादा लोग बीमार होते हैं, लेकिन अंडर रिपोर्टेड है। कोई आदमी खाना खा के बीमार हुआ है, ये बात पता ही नहीं चलती है कि खाना खाने की वजह से बीमार हुआ। हम सोचते हैं कहीं गया होगा, है ना, पानी चेंज हुआ है या बाहर से कहीं से इन्फेक्शन लग गया होगा, खाना खाने की वजह से बीमार हुआ है, ये बात पता ही नहीं होती है, तो इसकी रिपोर्टिंग नहीं हो पाती। रिपोर्ट कहाँ, थाने में रिपोर्ट नहीं करनी है। रिपोर्ट करने का मतलब है प्रॉपर तरीका होता है, रिसर्च वगैरह होती है, ठीक है, तो वहां से हमको पता नहीं चल पाता है प्रॉपर तरीके से खाना खाने, food safety ना अपनाने की वजह से बीमार हुआ इंसान। It presents a major challenge, इसकी वजह से बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है तो both general and at risk population, है ना, जनरली बहुत ज्यादा एक बड़ा चैलेंज हो जाता है, और जो पॉपुलेशन रिस्क पर है ना, बहुत सी पॉपुलेशन ऐसी है, बहुत से लोग ऐसे हैं जो food safety का ध्यान नहीं रखते हैं, साफ सफाई का, उन्हें लगता है कि साफ सफाई से कुछ फर्क पड़ता नहीं, हम तो कभी बीमार होते नहीं है। तुम नहीं होते हो, एक हर किसी इंसान की इम्यूनिटी अलग अलग होती है, है ना। ईच ईयर, हर साल, millions of illness in the United State can be attributed to contaminated food. जो यूनाइटेड स्टेट में है, डेवलप कंट्री में है, वहां पे बहुत सारी बीमारियां हर साल food safety को ना ध्यान में रखने की वजह से होती है। अच्छा, वहां पे थोड़ा सा बहुत ज़्यादा एडवांस हो गया है, अपने यहाँ तो गंदा खाना पीना चलता रहता है थोड़ा सा, तो हम लोगों का इम्यून सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग है, है ना। ये चीज़ कहीं ना कहीं अभी जब कोरोना अटैक हुआ था वहां पे भी हमारी कंट्री का निकल के आया था, हम लोगों का इम्यून सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग है। Children younger than age four have the highest risk, जो एज फोर से यंगर है, यंगर मतलब छोटे हैं, वो हायर रिस्क पे होते हैं, ठीक है। Of laboratory confirmed infection from, जो लेबोरेटरी से कंफर्म किया गया है, कौन कौन से इंफेक्शन उन्हें लग सकते हैं, कैम्पाइलोबैक्टर स्पीसीज, ये, ये बैक्टीरिया की स्पीसीज है, Cryptosporidium species, Salmonella species, Shiga toxin producing Escherichia coli zero one seven, ये एस्चेरिचिया कोलाई जीरो वन सेवन एक बैक्टीरिया का नाम है। तो कौन कौन से बैक्टीरिया जो चार से छोटे बच्चे उनको ज्यादा इन्फेक्शन कर सकती हैं, शिजेला स्पीसीज और यर्सीनिया स्पीसीज, ठीक है। अभी हमको यहाँ पर इसको याद नहीं करना, समझना है कि ये सारी जो बैक्टीरिया की स्पीसीज हैं, ठीक है, बैक्टीरिया फंगस की, वो क्या कर सकती हैं, सबसे ज्यादा अफेक्ट करती हैं।
थ्री टाइप्स ऑफ कंटेमिनेशन, हमें मेनली आना food safety के ऊपर। तो three types of contamination that can potentially, potentially मतलब बहुत ही ज्यादा अफेक्ट करेंगे किसी को, तो कौन कौन सी है? पहला है फिजिकल कंटेमिनेशन। फिजिकल कंटेमिनेशन मतलब सीधे जाके हमने गंदे हाथों से किसी को छू दिया, टच कर दिया physically, that is called physical contamination. इसमें क्या है? Glass, stone, wood, hair, plastic, dead insect, metal fragments, jewellery, button etcetera. मतलब ग्लास का टुकड़ा मान लो, कोई कांच का टुकड़ा गिर गया, कांच खा लिया, स्टोन का टुकड़ा गिर गया, पेट में चला गया, लकड़ी का टुकड़ा गिर गया, खा लिया, हेयर गिर गया, खा लिया, प्लास्टिक गिर गई, खा ली, डेड इंसेक्ट, मरा हुआ इंसेक्ट था, खा लिया, मेटल फ्रेगमेंट, कोई मेटल का टुकड़ा था वो खा लिया, कोई ज्वेलरी का टुकड़ा खा लिया, या कोई बटन का टुकड़ा हमने खा लिया, तो ये हो गया फिजिकल कंटेमिनेशन, जो फिजिकली चीज वहाँ मौजूद है। Chemical contamination, contaminants include cleaning material. अब केमिकल में क्या है, तुमने जिस चीज से बर्तन धुले हैं, साबुन वगैरह कई बार देखा होगा रह जाता है बर्तनों में, वो हमने खा रहे हैं, ठीक है। पेस्टिसाइड्स है ना, पेस्टिसाइड्स क्या होता है, आजकल क्या पेस्टिसाइड का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं पौधों में रह गया है ना, हम लोगों ने क्या किया, सब्जी धोई नहीं सही से, वो रह गया, उसके रेसिड्यूज रह गया, मैंने जो बचा खुचा है उसमें लास्ट पार्ट रह गया, परफ्यूम जो डाल रहे हैं कई बार वो रह जाता है, और अडल्ट्रेंट्स, कुछ केमिकल हम लोग मिलावट के तौर पर डालते हैं तो वो रह जाती है, तो वो खा रहे हैं। तो हम लोग किस तरह से कंटेमिनेशन हो रहा है, फिजिकली हो सकता है, केमिकली हो सकता है, microbiological, micro food poisoning bacteria हो सकता है, स्पॉइलेज बैक्टीरिया हो सकते हैं, या ईस्ट हो सकता है, या माउल्ड हो सकता है, फंगस ईस्ट वगैरह, यानी कि कोई माइक्रोब पड़ा हुआ है तो वहाँ से। तो तीन टाइप के कंटेमिनेशन होते हैं हमारे पास, फिजिकल, केमिकल और माइक्रोबायोलॉजिकल, तीन टाइप के कंटेमिनेशन हो सकते हैं, यानी कि तीन तरीके से हमारा खाना दूषित हो सकता है। क्लियर है? Four step of cleaning food safe, हमें कौन से चार स्टेप हैं क्लीन करना है खाने को, हाथों को, है ना। Wash hands and surface often, surface कौन सा, जहाँ सब्जियाँ काटी जानी है उस सरफेस को वॉश करना है। सेपरेट, डोंट क्रॉस कंटेमिनेट। अब ये क्या चीज है क्रॉस कंटेमिनेट, ये थोड़ा अंदर डिटेल में देखेंगे, सिंपल है, एक शब्द में समझा दूँ। क्रॉस कंटेमिनेट का मतलब क्या होता है, तुम लोग लाए क्या, सपोज मीट या चिकन, मीट या चिकन लेके आए और साथ में क्या रखी हुई है, सब्जियाँ भी रखी हुई हैं, वेजिटेबल्स भी है कोई। अब तुमने क्या किया, जहाँ जिस सरफेस पे चिकन को साफ सूफ किया या किया, वहीं पे तुमने वेजिटेबल भी साफ कर ली, तो इसका पानी या चिकन का ब्लड वगैरह हो सकता है वेजिटेबल में चला जाए, तो क्रॉस कंटेमिनेट हो सकता है, एक की चीज दूसरे में जा सकती है ना। Cook, cook to the right temperature, हमें एक सही टेम्परेचर तक उसे कुक करना किसी चीज को। चिल, रेफ्रिजरेट प्रॉम्प्टली, अगर कोई चीज खराब होने वाली है तो उसको हमें क्या करना है, रेफ्रिजरेट करना है। तो चार स्टेप तुमको याद रखने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट food safety के क्या है, क्लीन, सेपरेट, कुक और चिल। इन चारों को अभी हम बारी बारी से डिस्कस करेंगे। क्लियर है, बातें समझ में आ रही होंगी। आओ अब क्या कह रहा है, क्लीन, कह रहा है वॉश हैंड्स, यूटेंसिल मतलब बर्तन, एंड सरफेस, जहाँ आप काट पीट करते हो किचन का, वो सरफेस की बात कर रहे हो, तो ये तो कॉमन सी चीज है, हमें उन्हें क्लीन करना ही है।
तो germs that can make you sick, ऐसे कीटाणु जो तुम्हें बीमार बना सकते हैं, can survive in many places, वो कई जगहों पर रहते हैं तुम्हारे किचन में, around your kitchen, including your food, तुम्हारे खाने में भी होते हैं, हाथों में भी होते हैं, बर्तनों में भी होते हैं, कटिंग बोर्ड्स जिसमें तुम काट रहे हो उसमें भी पाए जा सकते हैं, एंड काउंटर टॉप्स, जहां काउंटर में तुम लोग क्या करते हो, काम करते हो, रोटी वोटी बेल रहे हो, वहां पे भी हो सकते हैं, है ना। तो ये हर जगह पाए जा सकते हैं, तो इसीलिए साफ सफाई बहुत जरूरी है। Wash your hands right away, हमेशा अपने हाथ धुलें। Use plain soap and water, skip the antibacterial soap, antibacterial soap छोड़ सकते हो, पानी से और साबुन से हाथ पक्का धुलें। And scrub the back of hand, है ना, हाथों का हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ऐसे धुल लेते हैं। जब भी धुले तो मैं बताता हूं, हाथों के पीछे ये बैक, ये बीच में, है ना, ये धुलना बहुत जरूरी होता है। जो लोग खाना बनाते हैं, क्योंकि आटा ही मारना होता है, सब्जी काटनी होती है, तो पूरा हाथ आता है, तो ये बैक में साफ करना हम लोग ऐसे ऐसे कर लेते हैं, नहीं ऐसे ऐसे नहीं, ये पीछे का भी हाथ साफ करना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। Scrub the back of, scrub मतलब घस के साफ करो। बिटवीन योर फिंगर्स, फिंगर्स के बीच में साफ करना है। अंडर योर नेल्स, नेल्स खासकर ध्यान रखें, वो महिलाएं या लड़कियां जो खाना बनाती हैं उनके नेल्स नहीं होने चाहिए। अब देखो नेल्स को मैं बताऊं तुम लोग कितना भी कर लो भाई, खुजाते हो ही थोड़ा बहुत, है ना। अब लड़कियां कह रही होंगी सर क्या बोल रहे हो, यस खुजाते हो, गर्मी आती है तो नेल में लग जाता है, और खासकर जब गर्मियों में खाना बनाते हो तो खुजा ही देते हो कहीं ना कहीं, और फिर वही खुजला तुम हाथ धुलने तो जाते नहीं हो, है ना, उसी से आटा मार दिया। तो कोशिश करना है उस हाथ को क्या करना है, उसमें नेल्स नहीं होने चाहिए, है ना, ठीक है। <laughs> आ जाओ यहाँ पे, ठीक है। And under your nails for at least twenty second, बीस सेकंड तक उसको पानी से धुलना है हमें। नीड ए टाइमर, अच्छा बीस सेकंड। अब हम लोग क्या करते हैं, गए पानी में, बताता हूं मैं, गए पानी में हाथ डाला, हो गया, पोंछ लिया ना, बीस सेकंड। अब बीस सेकंड काउंट करोगे तो लंबा टाइम हो जाता है कि एक दो बीस कैसे करें। तो यहां पे बोला है टाइमर चाहिए, अगर नीड अ टाइमर तो हम दा, हम मतलब गुनगुनाओ happy birthday song, happy birthday to you, अपना नाम ले लो, है ना, happy birthday to me Krishna sir, happy birthday to, इस तरह गाना गाओगे तो बीस सेकंड का होता है, उतनी देर तक आपको अपने हाथ धुलने हैं। क्लियर है बातें? तो ये सब तरीके हैं और कुछ नहीं है। आगे आते हैं, क्या कह रहा है, रिंस हैंड, हैंड पोंछो, उसके बाद सुखाओ और विद क्लीन टॉवल, साफ सुथरी टॉवल से, देखा ना क्लीन टॉवल। चलो जरा मेरे को वो बताओ, अब जितने लोग गोलगप्पे खाते हो <laughs> वो ठीक है, अब तो मैं बताता हूं, देखो गोलगप्पे खा रहा है, वो प्लेट बना रहा है, उन्हीं हाथों से गंदा नोट छुआ उसने, ठीक है, चलो उसने हाथ बगल में कई बार कुछ लोग रखते हैं, एक डब्बा रखते हैं, उसी में हाथ घुंघो दिया और बगल में रखे हुए कपड़े से पोंछ दिया, कितना साफ है कपड़ा वो, बताओ मेरे को, ठीक है ना। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर यही तो हमारी इम्यूनिटी का राज है। <laughs> चलो आ जाओ, ठीक है। तो क्लीन टॉवल होनी चाहिए घरों में, तो हम क्योंकि गोलगप्पा तो खैर कभी कभार खाते हैं, लेकिन घरों में तो रोज खाना बनता है, तो साफ सुथरी टॉवल होनी चाहिए। वॉश योर हैंड, हाथ अक्सर धुलो, specially during these key times. कब कब हाथ पक्के धुलने हैं, और क्योंकि ये वो समय होता है जब कीटाणु फैल सकते हैं, तो कब कब हाथ धुलने हैं, बिफोर पहले during and after preparing food, खाना बनाने से पहले, खाना बनाने के दरमियान और खाना बनाने के बाद। खाना बनाते बनाते अगर मैंने कहा अगर खुजली हो गई है तो उसको वहां छोड़ दें, उस हाथ को धुल लें। फिर आफ्टर हैंडलिंग रॉ मीट, अगर आपने कच्चा मीट को साफ सुफ किया है उसके बाद हाथ पक्का धुलें अपना। पोल्ट्री को धुला या सी फूड, मछली वछली काटी है अपनी, और देयर जूसेस, या उसका हाथ में आपका जूस वगैरह लग गया है, और अनकुक्ड एग या अनकुक्ड एग को आपने छुआ है तो इसके बाद हाथ पक्का धुलने चाहिए। ठीक है, हम लोग कहते हैं यार ये तो खाएंगे, हाथ धुल के क्या करेंगे, लेकिन नहीं, कच्चे जब आप धुलते हो तो करना चाहिए। बिफोर ईटिंग, खाना खाने से पहले हाथ धुलना चाहिए। After using the toilet, toilet जाने के बाद हाथ धुलना चाहिए। आफ्टर चेंजिंग डायपर और cleaning up a child who has used the toilet, बच्चे जब हम डायपर वगैरह बदलते हैं उसके बाद हाथ पक्का धुल लें। After touching an animal, animal feed और एनिमल वेस्ट, किसी जानवर को छुआ हो, जानवर के खाने को छुआ हो या जानवर के वेस्ट है ना, पॉटी वगैरह करते थे, साफ सुफ करते हैं हम लोग। आफ्टर टचिंग गार्बेज, कूड़ा करकट हमने हटाया हो। Before and after caring for some who is sick, जो बीमार है उसको अगर हम लोगों ने क्या क्या नहलाया धुलाया है उसके बाद। Before and after treating a cut और वाउंड, अगर किसी का जख्म था उसको हम लोगों ने पट्टी वट्टी करी उसके बाद हाथ धुलना चाहिए। आफ्टर बिफोर एंड आफ्टर मतलब पहले और बाद में। After blowing your nose, coughing और स्नीजिंग, नाक छिनकी है, है ना, <coughs> खांस दिया है या छींक दिया है तो उसके बाद अपने हाथों को पक्का धुलें। आफ्टर हैंडलिंग पेट फूड और पेट ट्रीट्स, है ना, जो घर में पालतू जानवर को खाना होता है या पालतू जानवरों को हम लोगों ने नहलाया धुलाया उसके बाद हाथ हमें पक्के से धुलना चाहिए। तो ये एक बेसिक है, ठीक है, केवल हमने कहा ना ये बेसिक है, हमको आता है, बस समझना है। Wash surfaces and utensils, surface मतलब जहां काम करते हैं हम लोग, यूटेंसिल्स बर्तन, आफ्टर ईच यूज, हर एक यूज करने के बाद, हर बार इस्तेमाल करने के बाद जो सरफेस जहां पे काम किया है, जिन बर्तन, यूटेंसिल मतलब जिन बर्तनों में काम किया है वो काम साफ होने चाहिए, बर्तन साफ होने चाहिए। वॉश कटिंग बोर्ड जिस पे काट रहे हो, डिशेस जिन बर्तनों में हम काम कर रहे हो, यूटेंसिल्स बर्तन हो गए। काउंटर टॉप, जिस काउंटर टॉप, काउंटर टॉप मतलब जिस टेबल या पटिया के ऊपर तुम लोगों ने उसको धुला है, साफ सुफ किया है, विद हॉट सोपी वाटर, गर्म साबुन के पानी से धुलना चाहिए, specially after they have held raw meat. अगर आपने कच्चा मीट, पोल्ट्री या सी फूड को आप अपने किचन में धोते हो, उस धोने के बाद कम से कम आधा बकेट पानी गर्म करें, उसमें साबुन डाल दें, करके उसको वहां पर अच्छे से साफ करें, ठीक है। वॉश डिश क्लोथ, जिससे कपड़ा हम लोग पहन लेते हैं ना करके, उसको वॉश करें। Often in the hot cycle of your washing machine, washing machine की जो हॉट साइकिल होती है, या यूं कह लें जिनके पास वॉशिंग मशीन नहीं है तो खौलते हुए पानी में डाल दें उसे, धुल गया, ठीक है ना। अब wash fruit and vegetable but not meat, poultry और एग, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बहुत सारी बातें हैं, कह रहा है rinse fruit and vegetable under running water, running water में हमें इनको साफ करना चाहिए, फ्रूट को, वेजिटेबल को, विदाउट सोप, बिना साबुन के, बिना ब्लीच के, और कॉमर्शियल प्रोड्यूस वॉशेस, हमें साबुन वगैरह से इनको नहीं धुलना, केवल पानी से धुलना है, ठीक है। रिंस, पोंछो फ्रूट को, वेजिटेबल को बिफोर पीलिंग, छीलने से पहले, रिमूविंग स्किन और कटिंग अवे एनी डैमेज और ब्रूज्ड, ब्रूज्ड मतलब जो सड़ा गला पार्ट होता है।
तो ये सब देखो हम लोग करते हैं, हमको पता है, मैंने कहा ना जनरल चीजें हमको पता है, बट लिखने का तरीका है ये कि लिखा कैसे जाए, क्या शब्दों का इस्तेमाल होगा। तो हमें फ्रूट को धुलना है, वेजिटेबल को धुलना है, उसको छीलने से पहले, उसकी स्किन को उतारने से पहले, या कट अवे उसको कोई पार्ट काटना है हमको जो डैमेज हो चुका है या सड़ चुका है, ठीक है। Scrub firm produce like melons और cucumber with a clean produce brush, ठीक है ना। स्क्रब फर्म प्रोड्यूस, ठीक है, स्क्रब करना है, पोंछना है, फर्म प्रोड्यूस लाइक मेलन या कुकुम्बर वगैरह है, पोंछेंगे with a clean produce brush, जो ब्रश वगैरह होता है साफ सुथरा उसे साफ करेंगे। Dry produce with a paper, जो प्रोड्यूस मतलब जो चीज उगाई गई है, dry produce with a paper towel और क्लीन क्लॉथ टॉवल, ठीक है। प्रोड्यूस मतलब यहाँ पे प्रोडक्ट हमारा जो प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं उसको पेपर से, टॉवल से, क्लीन क्लॉथ से हम लोग, क्लीन क्लॉथ से उसे हम लोग सुखा देंगे। Don't wash meat, poultry, egg और sea food to avoid spreading of harmful germs around your kitchen. Kitchen के आसपास कोशिश करें मीट वगैरह या चिकन को ना साफ करें, इसे थोड़ा सा अलग जगह जाके साफ करें, पानी से धुलें। Produce labelled as pre washed does not need to be washed again. अगर जो प्रोड्यूस है, प्रोड्यूस का मतलब कोई प्रोडक्ट है जिसके ऊपर लेबल लगा हुआ है कि प्री वॉश, पहले से धुला हुआ है। मान लो कि चिकन वगैरह विदेशों में चले जाओ तो चिकन वगैरह सब कुछ होता है, वो पैक सील होता है और वो प्री वॉश होते हैं, तो उसको वहां पे वापस से वॉश करने की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो ये क्लीनिंग की बातें हो गई है ना, बड़ी बेसिक सी बातें होंगी, तुम लोग सोच रहे हो क्या लेक्चर चल रहा है <laughs> बट पढ़ना है हमको, ठीक है। Separate, don't cross, don't cross contaminate. Cross contaminate दो चीजों को आपस में मिलाना नहीं है। Use separate cutting board and plates for produce, meat, poultry, sea food and eggs, है ना। जो प्रोड्यूस होते हैं, मीट होते हैं, पोल्ट्री होती है, सी फूड होती है और एग होती है, इनके लिए काटने के अलग-अलग कटिंग बोर्ड होने चाहिए। सबको एक ही में नहीं कि इसी में मीट भी काट ली, इसी में सब्जी काट ली, इसमें सारे काम एक में नहीं करने हैं। Use one cutting board for fresh produce और अदर फूड, है ना, जो फ्रेश प्रोडक्ट होते हैं, प्रोड्यूस या प्रोडक्ट कह लो। Use one cutting board for fresh product और other foods that won't be cooked before they are eaten, ठीक है, जिसको हम कुक नहीं कर सकते हैं। Okay, use one cutting board for fresh product and other foods that would not be cooked before they are eaten and another for raw meat, है ना। तो कह रहा है रॉ मीट के लिए अलग रखो, उसके लिए अलग रखो, पोल्ट्री के लिए अलग रखो, सी फूड वगैरह के लिए अलग रखो। Replace them when they are worn, अगर वो टूट फूट जाते हैं या छेद वगैरह ज्यादा हो गए तो उन्हें बदल दें। Use separate plates and utensil for cooked and raw food, पके हुए खाने के लिए और कच्चे के लिए दोनों के लिए अलग अलग बर्तन रखें। यूज हॉट सोपी वाटर, साबुन का पानी इस्तेमाल करना है। थॉरोली वॉश प्लेट्स, प्लेट्स वगैरह धुलने के लिए, बर्तन धुलने के लिए, एंड कटिंग बोर्ड, जो कटिंग बोर्ड है उनको धुलने के लिए गर्म साबुन के पानी से हमें उसे साफ करना है। डैट टच रॉ मीट, ठीक है, जहां पर कच्चे मीट या पोल्ट्री, सी फूड, एग या फ्लोर वगैरह जहां पे टच हुआ है उसको हमें गर्म सोपी पानी से धुलना है। तो वो हम सबको पता है ये सारी बातें।
आगे आते हैं, keep certain types of food separate. कह रहा है कुछ खास फूड्स को हमें अलग अलग रखने हैं, समझे किस किस फूड को अलग अलग रखने हैं। इन योर शॉपिंग कार्ट, जो तुम्हारा शॉपिंग कार्ट है जहां पर तुम शॉपिंग कर रहे हो, separate raw meat, poultry, sea food and egg from other food. अगर तुम मीट खरीद रहे हो, पोल्ट्री का कोई सामान खरीद रहे हो, सी फूड खरीद रहे हो, सी फूड मछली वगैरह आ जाता है, अंडे खरीद रहे हो, इनको अलग रखना है बाकी के खाने पीने के सामान से। And place packages of raw meat, poultry and sea food in plastic bag. और कोशिश करें इनको प्लास्टिक बैग में रखें, ये जो मीट चिकन वाला मामला है, इफ अवेलेबल, अगर अवेलेबल है तो। When you check out place raw meat, poultry and sea food in separate bag from other food. इन दोनों के बैग अलग अलग रखने हैं, इनको एक साथ नहीं रखना है, ठीक है। ये सब सेफ्टी के तरीके हैं ना। कुछ लोग कहते हैं सर क्या सोच रहे हो, क्या इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है। At home place raw meat, poultry and sea food in container और sealed leak proof plastic bag. अगर घर में रख रहे हो तो इसे ऐसे कंटेनर में रखें जो सील्ड हो, लीक प्रूफ हो, उनके अंदर से कोई भी पानी वगैरह लिक्विड बाहर ना आए। Freeze them if you are not planning to use them within a few days. अगर आप उसे आ, बनाने का नहीं सोच रहे हैं तो ये जो होता है मीट मछली मछली वगैरह होता है, इनको फ्रीज कर दिया जाता है, जमा दिया जाता है। In the fridge keep egg in their original carton and store them in the main compartment, not in the door. हम लोग क्या है फ्रिज के दरवाजे में अंडे रख देते हैं, नहीं रखने चाहिए उनको, उनके ही कार्टून में जिसमें आए हैं उसी में रखें एज इट इज, ठीक है। तो ये हो गया कि हमें ऐसा नहीं करना है। Cook the food, cook the right temperature, यानी कि हमें सही टेम्परेचर तक उसे कुक करना है। अब टेम्परेचर कैसे पता चलेगा, हर कोई तो थर्मामीटर खरीदता नहीं है, बट है ना आजकल देखा होगा जैसे कि जो अपने वो आते हैं ओवन वगैरह आते हैं, अपना जो इलेक्ट्रिक वो चूल्हा आता है उसमें टेम्परेचर वगैरह रहता है, ठीक है। तो food is safely cooked when the internal temperature is high enough to kill germs that can make you sick. तो कह रहा है फूड इज सेफली कुक्ड, उसे सेफली कुक माना जाता है जब उसका खाने के अंदर का टेम्परेचर इतना हाई हो कि जर्म्स सारे किल हो जाएं, मर जाएं और वो तुम्हें बीमार ना कर पाए। तो क्या कह रहा है, यूज अ फूड थर्मामीटर, एक फूड थर्मामीटर का इस्तेमाल करें। आते हैं मार्केट में फूड थर्मामीटर, आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है ना। आप आ, कहोगे कि कौन खरीदे, तो उन्हें जरूर खरीदना जिनके घर में लोग ज्यादा बीमार होते हैं, तो उनको खरीद के रखना चाहिए। To be sure your food is safe, ये श्योर करने के लिए कि तुम्हारा फूड सेफ है, आप एक फूड थर्मामीटर रखें। When you think your food is done, जब तुम्हें लगता है कि फूड तुम्हारा हो गया, पक गया, place the food thermometer in the thickest part of the food. Food का जो सबसे मोटा पार्ट होता है, क्योंकि वहीं पे टेम्परेचर नहीं पहुंचेगा, उसके अंदर क्या रखें, थर्मामीटर लगाएं। Refer to our minimum cooking temperature, जो कुकिंग टेम्परेचर का चार्ट है उसको देखें, to be sure your food have reached a safe temperature, जिससे कि ये कंफर्म हो जाए कि हाँ हमारा खाने का टेम्परेचर इतना पहुंच गया है, इसका मतलब हमारा खाना जो है वो अब सेफ हो गया है। बात समझ में आ रही है। Keep food hot after cooking, 140 degree Fahrenheit और 60 डिग्री और अबव, है ना। If you are not serving food right after cooking, keep it out of the temperature danger zone between this where germs grow rapidly by using a हीट सोर्स, ठीक है ना, हीट सोर्स। तो कह रहा है अगर आप खाना बनाने के बाद तुरंत उसको नहीं खा रहे हैं तो keep it out the reach of a danger zone. Danger zone कौन सा होता है? 40 डिग्री फ़ारेनहाइट यानी 4.4 डिग्री सेंटीग्रेड से 140 फ़ारेनहाइट, ठीक है ना। 140 कितना था? 140 से 60 डिग्री, ठीक है ना। इस टेम्परेचर पे क्या होते हैं, जर्म्स बड़ी तेजी से ग्रो कर जाते हैं, तो इस टेम्परेचर पे कोशिश करना है कि हमें नहीं रखना है। माइक्रोवेव फूड थोरोली और अबव, अगर फूड को क्या करना है, माइक्रोवेव करें, यानी कि 165 डिग्री फ़ारेनहाइट या 74 डिग्री सेंटीग्रेड, इस टेम्परेचर पे फूड को माइक्रोवेव में रखना है, करना है। रीड पैकेज डायरेक्शन, है ना, कई बार जब पैकेट आते हैं मार्केट से उसमें लिखा होता है कि माइक्रोवेव में रखें, तो वो टेम्परेचर दे रखा होता है, उतनी देर उसमें रखना है जिससे कोई जर्म्स वगैरह होगा तो किल हो जाएगा। रीड द पैकेज डायरेक्शन, जो डायरेक्शन निर्देश दिए हुए हैं पैकेट के ऊपर उसको पढ़ें। For cooking and follow them exactly to make sure food is thoroughly cooked, और मेक श्योर करें कि फूड सही से पक गया है। If the food level says, अगर फूड का लेवल कहता है let stand for X minute after cooking, कि खाना पकने के बाद इतने मिनट तक के लिए उसे छोड़ दो। फॉलो द डायरेक्शन, तो उस डायरेक्शन को फॉलो करना है, ऐसा नहीं कि बस लपक लिया और खा लिया जा करके, ठीक है। Letting microwave food sit for a few minute, जिससे कि जो माइक्रोवेव होगा फूड के अंदर जाएगा, ठीक है। Allow food to cook thoroughly, जिससे कि खाना प्रॉपरली पकेगा, यानी कि एक टेम्परेचर पर लाने के बाद उसको इतनी देर के लिए छोड़ दिया, माइक्रोवेव जाएंगी, खाने को पकाएंगी। As colder area absorb heat from hotter area, क्योंकि टाइम लगता है, बाहर का टेम्परेचर जल्दी हो जाएगा, अंदर टेम्परेचर जाने में टाइम लगता है, तो थोड़ी देर के लिए छोड़ना पड़ता है। Stir food in the middle of the heating, बीच की हीटिंग में उसे हिला सकते हो खाने को। फॉलो पैकेज डायरेक्शन, पैकेट, यहाँ पे सारी खाने कहानी किसकी हुई है, पैकेट की हुई है। क्यों पैकेट की हुई है? क्योंकि आजकल पैकेट वाले फूड खाने बढ़ रहे हैं। तो follow package direction for commercially prepared frozen food, ठीक है, जो फूड फ्रीज होकर के आते हैं। अभी फ्रीजिंग वाले फूड भैया अपनी कंट्री में तो बहुत कम है, विदेशों में जो डेवलप कंट्री वहां ज्यादा होता है। Some are not design to be stirred while heating, कुछ कुछ आ, कुछ पैकेट ऐसे होते हैं जिसमें खाने को हिलाने के लिए मना किया जाता है। तो कहीं ना कहीं ये पैकेट वाले फूड की बात हो रही है, और जहां पर पैकेट से फूड तुम लोग जानते हो, जैसे यूएसए वगैरह है अपना, जो बहुत कोल्ड कंट्रीज है वहां पैकेट ये वाले फूड ज्यादा आते हैं, तो वहां पे माइक्रोवेव वगैरह ज्यादा रहता है, तो कहीं ना कहीं ये पॉइंट वहां के लिए ज्यादा जरूरी है। Chill, refrigerate and freeze food properly, हमें ठंडा रखना है, प्रॉपर फ्रीज करना है ना। जो फूड पेरिशेबल होते हैं, पेरिशेबल मतलब जो खराब हो सकते हैं, तो कह रहा है रेफ्रिजरेट फूड, फूड को रेफ्रिजरेट करें जो पेरिशेबल है, खराब होने वाले हैं, विद इन टू आवर, मतलब खाना पक गया है, रख दिया तुमने बाहर बना करके, ठंडा हो गया है, अब लगता है कि कल तक चलने वाला है, तो उसको उठा के कहाँ रखें, फ्रिज में रखें।
Bacteria that cause food poisoning multiply quickest between 40 degree Fahrenheit से 140, यानी कि 4.4 से 60 डिग्री के बीच में बहुत तेजी से फूड पॉइजनिंग बैक्टीरिया मल्टीप्लाई करते हैं, ग्रो करते हैं। Your refrigerator should be set to 40 degree Fahrenheit और बिलो, यानी कि 4.4 से नीचे ही सेट होना चाहिए। And your freezer 0 degree Fahrenheit, यानी कि माइनस सेवनटीन पॉइंट सेवन डिग्री सेंटीग्रेड पे होना चाहिए आपके फ्रीजर को, या उसके नीचे होना चाहिए। Use an appliance thermometer to be sure, जो उसके बाद मीटर लगा होता है थर्मामीटर टेम्परेचर वाला, उसको देख करके आपको चेक करना है। Never leave perishable foods out of refrigeration, refrigeration for more than 2 hour. जो पेरिशेबल खराब होने लायक खाना है उसको 2 घंटे ज्यादा बाहर ना छोड़ें, फ्रिज में रखें ज्यादातर। If the food is expose to temperature above 90 degree Fahrenheit, अगर खाने गलती से 90 डिग्री फारेनहाइट तक खाना चला गया है, ठीक है, लाइक अ हॉट कार और समर पिकनिक, आप फ्रिज से निकालो, पिकनिक पे गए हो और वो खाना 90 डिग्री पे चला गया है, refrigerate it within 1 hour, तो 1 घंटे के अंदर अंदर उसको वापस से फ्रिज में रख दें। लेफ्ट ओवर शुड बी, जो खाना बच गया, should be placed in shallow container, shallow container है ना, शैलो जो होते हैं उसमें रखना है। And refrigerated promptly to allow quick cooling, cooling, जिससे कि जल्दी से कूल हो जाए। शैलो होते हैं, एक होता है डीप, एक होता है शैलो, उथले है ना, ऊपर तक भरे हुए रहेंगे। नेवर थॉ और marinate foods on the counter, counter है ना जो उसको कहीं मैरिनेट ना करें, ठीक है, मिक्सिंग ना करें काउंटर के ऊपर। The safest way to thaw और marinate meat, poultry and sea food is in the refrigerator, है ना। आपको जो मैरिनेट करना है, मतलब देखते हो ना कि, अ, जो मसाला वगैरह लगा करके चिकन विकन के ऊपर हम लोग रख देते हैं, तो वो फ्रिज के अंदर करना है, कोशिश करें उसको फ्रिज में रखें, ऐसे ओवर काउंटर पे ना रखें, फ्रिज के अंदर रखें ज्यादा अच्छा रहता है। तो ये कहीं ना कहीं वो सब बातें हैं खाने की, ठीक है, समझने के लिए है कि क्या होता है, कैसे होता है, बहुत सारी बातें तुम लोगों को पता होगा। आगे आते हैं, freezing does not destroy harmful germs, very important term. क्या फ्रीजिंग से हार्मफुल जर्म्स मर जाते हैं? नहीं, फ्रीजिंग से हार्मफुल जर्म्स मरते नहीं है, but it does keep food safe, ये खाने को सेफ रखता है until you can cook it, जब तक कि तुम उसको वापस से पकाते नहीं हो या गर्म नहीं करते हो। Know when the, when to throw out food by checking our safe storage time chart, है ना। हमको ये भी पता होना चाहिए कि खाने को कब फेंक देना है। मान लो खाना है और उसको 2 दिन हो गए, भले उसमें से स्मेल नहीं आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं अंदर से बैक्टीरिया पनपने लगते हैं, तो उसे फिर फेंक दिया जाता है, ठीक है। Be sure you throw food out before harmful bacteria grow, ठीक है ना। तो तुमको श्योर होना है कि इससे पहले कि हार्मफुल बैक्टीरिया क्या करे, उसके अंदर ग्रो करे, उससे पहले तुम्हें इसको क्या कर देना है, फेंक देना है। क्लियर है क्या ये बात समझ में आई? तो ये सारी कहीं ना कहीं food safety को लेकर के बातें थी, ये सब कहीं ना कहीं जानते हो, ठीक है, बस थोड़ी बहुत चीजें और थी जो तुम्हें एक्स्ट्रा समझनी थी यहाँ पर। क्लियर है? ओके, तो अब देखते हैं अपना topic number 2, adulteration of food, यानी कि फूड के अंदर मिलावट, है ना। अडल्ट्रेशन कहीं ना कहीं तुम लोगों ने फार्माकोग्नोसी में पढ़ा हुआ है, तो अडल्ट्रेशन वही है, मिलावट से मतलब है। तो क्या क्या चीजें होती हैं देखते हैं। The process of lowering the nutritive value, हम लोग किसी तरीके से जो न्यूट्रिटिव वैल्यू है, खाने का जो न्यूट्रिशन है उसको हम कम कर दें, और फूड आइदर बाय किस तरीके से रिमूविंग अ वाइटल कंपोनेंट, या तो उसके अंदर कोई वाइटल कंपोनेंट निकाल दें। कैसे? जैसे कि तुमने देखा होगा दूध में से मक्खन या क्रीम निकाल दिया जाता है, फिर दूध को बेचा जाता है, ठीक है। और बाय एडिंग सब्सटेंस, या उसमें कुछ चीज मिला दें ऑफ इंफीरियर क्वालिटी, कुछ लो क्वालिटी की चीज उसके अंदर मिला दी हमने, है ना। हमने खरीदी एक किलो कोई चीज, उसमें पता चला बीस ग्राम हमें कोई लो क्वालिटी की चीज मिली हुई है, ठीक है। It's called food adulteration, इसको हम लोग फूड के अडल्ट्रेशन यानी फूड की मिलावट कहते हैं। The substance that is used to lower the quality is known as adulterant. Word ध्यान रखेंगे, अडल्ट्रेंट, जिस सब्सटेंस को मिलाते हैं उसको अडल्ट्रेंट कहा जाता है। तो ये बेसिक सी चीजें हैं। क्यों करते हैं हम लोग, why reason for food adulteration क्या है? प्रॉफिट कमाने के लिए, इंक्रीज द वेट, वजन बढ़ेगा तो प्रॉफिट बढ़ेगा, to increase volume of trade by showing lower price, है ना। हम लोग क्या करते हैं, उसका वॉल्यूम बढ़ा दे मिलावट करके और प्राइस कम दिखा दी, तो कस्टमर को लगता है अरे वाह ज्यादा चीज मिल रही है कम दाम में। कब कब एडल्ट्रेशन हो सकता है? ट्रांसपोर्टेशन के दौरान, स्टोरेज के दौरान, प्रोसेस कर रहे हैं जब, है ना, हम लोग उसको, जैसे कि मान लो गेहूं से आटा बना रहे हैं, ठीक है, पैकेजिंग कर रहे हैं, <coughs> अब आटा बन चुका, पैकेजिंग का टाइम आ गया, मार्केटिंग करते वक्त, है ना, पैकेट से छेड़छाड़ कर देते हैं, या डिस्ट्रीब्यूशन करते वक्त, तो ये सारे स्टेप्स है जिस टाइम पे हम लोग अडल्ट्रेशन कर सकते हैं। क्या इफेक्ट है, अब सबको पता है इसके साइड इफेक्ट क्या है। तो सिम्टम्स लाइक हेडेक, सरदर्द, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल पेट के जो प्रॉब्लम्स होते हैं, मस्कुलर पेन, मांसपेशियों में दर्द, ड्राउजीनेस, है ना, ड्राउजीनेस नींद जैसा आना, एलर्जिक रिएक्शन, है ना, कुछ लोगों को एलर्जी से होने लगती है, कैंसर एटसेट्रा, ये सब चीजें अपीयर होती हैं। If adulterated food substance are used regularly, अगर कोई लगातार ही कोई किसी खास कंपनी की चीज खा रहा है और उसमें मिलावट आ रही है, तो ये सारे लक्षण देखने को मिल सकते हैं। For example nor dihydroguaretic acid NTGTA is an antioxidant used in food fats, ठीक है ना, which has been found to produce allergic reaction in some individual, ठीक है ना। ये एक एंटीऑक्सीडेंट के तौर पे हम लोग मिलाते हैं इसके अंदर, जैसे कि वो चीज फू-, आ, फूड फैट खराब ना हो कुछ के अंदर, लेकिन ये क्या है, एलर्जिक रिएक्शंस करता है। The argemone oil use to adulterate ghee, घी को मिलावट करने के लिए हम लोग आर्जीमोन ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, and butter is highly toxic, ठीक है ना। घी और बटर को मिलावट करने के लिए हम लोग आर्जीमोन ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, जो कि काफी टॉक्सिक होता है। It causes a disease known as dropsy, है ना, इस एक डिजीज होती है जो क्या होती है, ड्रॉप्सी होती है, इसकी वजह से हो जाती है। Watery fluid collecting in some parts of the body, body कुछ हिस्सों में पानी इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, ये इसका मेन सिम्टम है। It affect the normal functioning of the body, body के नॉर्मल फंक्शन को अफेक्ट करता है। It may also paralyse the limbs, हाथ पैरों को पैरालाइज कर सकता है, हो सकता है हाथ पैर काम ना करे इसकी वजह से।
मीटानिल येलो, ठीक है, use to brighten the colour of pulses, pulses दालों को चमकाने के लिए एक कलर का इस्तेमाल होता है metanil yellow. Turmeric powder and sweet meats is a coal tar dye, ठीक है, और इट मे कॉज कैंसर, और ये क्या कर सकता है, कैंसर कर सकता है। तो ये क्या है, मीटानिल येलो के लिए हम लोग दालों के लिए, हल्दी पाउडर के लिए या स्वीट मीट जो होते हैं अपने, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं। और ये क्या कर सकता है, आ, आ, जो कि क्या है, कोलतार डाई होता है और ये कैंसर पैदा करता है। Washing soda often added to powdered sugar, जो वॉशिंग सोडा होता है, कपड़े धोने वाला पाउडर होता है जो, उसको हम लोग पाउडर शुगर है, बूरा जो होता है हमारा, उसमें मिला देते हैं। एंड अदर फूड आइटम, कुछ और फूड आइटम मिलाते हैं। ये क्या कर सकता है, इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर, जो हमारे पेट की खामियां उसको कर सकता है। Food item prepared under unhygienic condition, जहां प्रॉपर साफ सफाई नहीं होती है, and stale food cause food poisoning, ये सब क्या कर सकते हैं, फूड पॉइजनिंग कर सकते हैं। तो बेसिक बेसिक सी चीजें हैं यहाँ पर, फूड अल्टरेशन का कोई खास है ना, ऐसा नहीं था कुछ नया पढ़े। हाँ, ये चीज थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है कि किसके अंदर हम लोग क्या मिलाते हैं और क्या प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये यहाँ पे कुछ खास खास चीजें हम लोग ध्यान रखेंगे। जैसे मिल्क में क्या मिलाते हैं, पानी मिला देते हैं, यूरिया मिलाते हैं, ठीक है, एक्सट्रैक्शन ऑफ फैट, फैट निकाल लेते हैं। क्या दिक्कत आती है अगर यूरिया वगैरह मिलाएंगे तो डाइजेस्टिव सिस्टम डिसऑर्डर आ जाता है। शुगर, टी, कॉफी पाउडर, नमक के अंदर व्हाइट पाउडर या स्टोन या रवा मिला देते हैं, चिली पाउडर, टर्मरिक, हल्दी, ये मेन मेन है ना, तुम लोगों को ये याद रखने हैं। ये तीन हो गए, ठीक है। फिर पल्सेस, दालों का आ गया, क्या मिला रहे हैं और क्या होना है, हनी का आ गया, राइस, वीट इसका आ गया, देन वेजिटेबल ऑयल्स आ गया, अर्जीमोन वाला मैंने एग्जाम्पल ही दिया था ये तो तुम लोगों को अभी, ठीक है। उसके बाद आ जाएं तो और कुछ यहाँ पे दे रखे हैं मैंने अडल्ट्रेंट और हार्मफुल इफेक्ट में, टी कॉफी पाउडर से ऊपर ही हो गए, मिल्क हो गया, खोआ हो गया, चीनी हो गई, ठीक है, एसोफोइटिडा हींग हो गया, टर्मरिक पाउडर वापस से एक, मतलब दो चार्ट दिए हैं मैंने, कुछ चीज़ें दोनों में सेम मिलेंगी, ठीक है, और चिली पाउडर हो गया। तो ये मेन मेन चीज़ें हैं, हनी हो गया, क्लोव्स हो गया, कौन सी चीज़ मिलाई जाती है, जैसे इसके अंदर हनी के अंदर मोलेसेस शुगर मिलाया जाता है और स्टमक डिसऑर्डर, पेट की, जाहिर सी बात है मिलावट कहाँ जाता है, ज़्यादातर पेट में जाता है, तो पेट की खामियां ज़्यादातर होती हैं, ठीक है ना, डिसेंट्री वगैरह लग जाता है। कुछ टर्मरिक पाउडर ध्यान रखेंगे, कार्सिनोजेनिक है ना, येलो एनिलिन डाई जो मिलाते हैं ये कार्सिनोजेनिक, कैंसर पैदा करती है ये। क्लियर है बातें? तो इसमें यही इंपॉर्टेंट है, अडल्ट्रेंट क्या होता है, किसके अंदर कौन कौन सी चीजें मिलाई जाती है, वो खास खास तुम लोग कुछ सात आठ जो है मेन मेन रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल होने वाले उनका याद रखोगे। क्लियर है बातें? नेक्स्ट आते हैं फूड स्टैंडर्ड को समझते हैं। इससे क्या समझना है हमें, फूड स्टैंडर्ड क्या होता है। तो क्या बोल रहा है, the quality the quality composition, quality उसका क्या कंपोजिशन है, किस चीज का बना हुआ है, labelling, presentation and advertising of food, और फूड का advertising is covered by legal requirement known as food standard. यानी कि फूड की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, कंपोजिशन क्या रहेगा, उसकी लेबलिंग कैसे करनी है, कैसे प्रेजेंट करना है, कैसे ऐड करना है, ये सब कुछ कानूनी कायदे कानून के अंदर होना चाहिए, लीगल रिक्वायरमेंट। और वो लीगल रिक्वायरमेंट क्या कहलाते हैं, फूड स्टैंडर्ड्स कहलाते हैं। यानी कि फूड स्टैंडर्ड्स एक ऐसा कानून है कह लो कि, जो स्टैंडर्ड मायने, मानक तय किए गए हैं जिसके अंदर आपको quality, composition, labelling, presentation, advertising सब कुछ उसी के अकॉर्डिंग करना है। These also cover the suitability of the materials and article that come into the contact with the food. और इसी फूड स्टैंडर्ड के अंदर ये भी चीजें बताई गई हैं कि जब आप खाना बना रहे हो, प्रिपेयर कर रहे हो, तो किस चीज के इस्तेमाल से करोगे, है ना। अब ऐसा थोड़ा ना किसी भी मतलब कोई चीज लोहे से बना रहे हो, लोहा रिएक्ट रिएक्ट कर सकता है, या कॉपर में बना रहे हो, कॉपर रिएक्ट कर सकता है। तो बनाते वक्त, प्रोसेस करते वक्त उन चीजों को उनसे दूर रखें। ये सारी चीजें भी इसके अंदर मेंशन होती हैं। ऑब्जेक्टिव क्या? ऑब्जेक्टिव बहुत सिंपल है, टू इंश्योर क्वालिटी, सुनिश्चित करना है। फूड फूड स्टैंडर्ड का मतलब क्या है, क्यों लाया गया ये, ताकि सुनिश्चित हो सके quality, safety, legality of packing and packaging material. Packet वगैरह जो है उनकी लीगैलिटी वो कानूनी तौर पर सही हो और पैकेजिंग मटेरियल भी हमारा सही हो। To assure the users packaging that the packaging producers has robust quality and safety system. To ये ताकि ये एश्योर कर सकें द यूजर्स ऑफ पैकेजिंग, जो पैकेट आते हैं वो कैसा हो, जो प्रोड्यूसर पैकेजिंग कर रहा है वो रॉबस्ट क्वालिटी का हो, बहुत ही मजबूत हो। नॉर्मली प्रोसेस के दौरान यानी कि ट्रांसफर ट्रांसपोर्टेशन के दौरान फटे फुटे नहीं और सेफ्टी पूरी उसकी मेंटेन रहे जब तक कि वो कंज्यूमर के पास तक पहुंचे। Maintain customer confidence in their supply base through the audit and certification. Consumer जो हम लोग हैं खाने वाले, हमको भी तो लगना चाहिए ना कि यार जो चीज आ रही है हमारे पास वो सेफ है, है ना, तो तभी तो वो चीज हम लोग खरीदेंगे। हमको यही नहीं लगेगा, हमको ये लगेगा कि यार इसके तो लो सर्टि, इसके रूल रेगुलेशन ही नहीं है कुछ। तो अभी हम देखेंगे आगे उसके लिए कौन कौन सी संस्थाएं हैं। Provides a basis for approval of supplier by customer, ठीक है ना। यहाँ फूड स्टैंडर्ड क्यों लाया है, जिससे कि basis for approval of suppliers by customer, ठीक है ना, जिससे कि अप्रूवल वगैरह प्रॉपर लेना पड़े, ऐसा नहीं कोई भी बना रहा कोई भी बेच रहा, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब precaution to be taken by the public regarding the adulteration, है ना, precaution taken by the public, public को कौन कौन से प्रिकॉशन लेने हैं, हम लोग को क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है। It is better to avoid adulterated cold drink, हम कोशिश करें कि बाहरी चीजें कोल्ड ड्रिंक वगैरह ना पिए। Instead you can have any fresh fruit juice, बजाय उसके जो फ्रेश जूस निकलता है उसका इस्तेमाल करें, ठीक है, लाइक कोकोनट वगैरह है। Parents should be concern about the quality, जो माँ बाप होते हैं उनको कंसर्न uh, होना है, उनको मेन चीज का ध्यान रखना है क्वालिटी के बारे में, and freshness of these foods, कि ये खाने जो दे रहे हैं बच्चे को वो फ्रेश है या नहीं है। Like chocolate, sweets children usually like, है ना, जो ये चीजें बच्चे जनरली खाते हैं, तो माँ बाप को ध्यान रखना, खा रहे हैं तो बच्चा कम से कम खाए।
The seal should be check for validity, seal को चेक करना है कि हाँ वो सील टूटी हुई तो नहीं है, पैकेट फटा हुआ तो नहीं है। Take the help of food adulteration testing centre, है ना, अगर खाना आ गया है तो आप जाकर के अगर आपको लगता है कि गलत है तो उसको फूड टेस्टिंग सेंटर में जाके चेक करा सकते हैं। लॉन्च कंप्लेंट, कंप्लेंट लॉन्च कर सकते हैं to the concern authorities if adulteration is detected. और तुम्हें लगता है कि मिलावट है तो ये तुम्हारा काम बनता है कि तुम जाकर के उसको रिपोर्ट करो। मेक श्योर, है ना, ये पब्लिक के लिए बोला जा रहा है कि पब्लिक को क्या क्या करना है। Make sure that food packets carry ISI, Agmark और एफपीओ लेवल, इनके ऊपर ये लेवल होने ही चाहिए तभी मार्केट में आई हो वो। Before buying do not buy food article if expiry date is crossed, अगर एक्सपायर हो गया तो उसको ना खरीदें। तो पब्लिक को ये सब बातें ध्यान रखनी है, ये सब बातें हमको ही पता है ना। अडल्ट्रेशन ऑन लॉ, अब अडल्ट्रेशन को रोकने के, रोकने के लिए कुछ लॉ वगैरह आए। The government of India has promulgated an act called prevention of food adulteration act in the year 1954, है ना, वो एक एक्ट लेके आती है, ठीक है, फूड अडल्ट्रेशन को रोकने के लिए 1954 में। The act has been periodically amended, समय समय पर बदलता रहता है, चेंजेस आते रहते हैं इसके अंदर, जिससे कि to check the dishonest practice of traders, जो बेचने वाले लोग हैं वो डिसऑनेस्ट प्रैक्टिस यानी कि वो मिलावट ना कर सके, इसलिए जितने संभावित अमेंडमेंट्स हो सकते हैं वो लाते रहती है। If the traders violate the standards mentioned in the act, जो ट्रेडर है, जो लोग बेचने वाले हैं, अगर वो एक्ट को वायलेट करते हैं, वायलेट मतलब, आ, उसका खंडन करते हैं, मतलब उसके हिसाब से नहीं चलते हैं, अगर they are punishable under law, उनको सजा, उसके अंतर्गत सजा दी गई है कि अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपको पनिशमेंट मिलेगी। तो quality controlling agencies like Indian Standards Institute, ISI, full form आ सकता है, and Directorate of Marketing and Inspection, Agmark, है ना, एगमार्क का क्या है, Directorate of Marketing and Inspection, test the food product for their quality periodically. ये दोनों संस्थाएँ समय समय पे जिन लोगों ने मान्यता ले ली है उनकी फूड को जाकर के कभी भी टाइम पे जाकर के इंस्पेक्शन कर सकती है। FPO, food processing organisation and the local health department in the corporation, है ना, आल्सो जो लोकल फूड प्रोसेसिंग ऑर्गेनाइजेशन है और जो लोकल हेल्थ डिपार्टमेंट्स हैं, लोकल हेल्थ डिपार्टमेंट्स होते हैं कॉर्पोरेशन के, आल्सो कंडक्ट पीरियोडिक सर्वे, ये लोग भी पीरियोडिक सर्वे कर सकते हैं, जा सकते हैं कंपनी में, टेस्टिंग के लिए सामान ला सकते हैं, एंड इशू सर्टिफिकेट, और सर्टिफिकेट इशू कर सकते हैं कि हाँ खाना जो बन रहा है इनका सही है, पैकेटिंग या नहीं है। All the packet containing food product must carry ISI, Agmark और एफपीओ स्टैम्प, यानी कि ये सबूत होता है कि हाँ ये खाने, ये अगर हम खाएँगे तो ये ठीक है, ओके, क्लियर है। बाकी ये, ये लॉ वगैरह जो थे तो इसमें एगमार्क का फुल फॉर्म हो गया, आईएसआई का फुल फॉर्म हो गया, एफपीओ का फुल फॉर्म हो गया, ये तुम लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं हम लोग थर्ड हमारे पास आर्टिफिशियल राइपनिंग। आर्टिफिशियल राइपनिंग क्या होता है? आर्टिफिशियल का मतलब जो हम लोग है ना कच्चे सेब या केले या आम को तोड़ लेते हैं, फिर उसको हम लोग पकाते हैं। क्या क्या नुकसान है इसके, आओ देखें। ठीक है, इससे नो डाउट पकाते क्यों हैं? ताकि हम लोग कच्चे तोड़ लेते हैं, इन्हें बचा के रखते हैं और पूरे साल मतलब जब सीजन नहीं है तब भी मार्केट में अवेलेबल रहते हैं या समय से पहले मार्केट में आ जाते हैं। तो क्यों होते हैं? आर्टिफिशियल राइपनिंग है ना, हम लोग उसे पका लेते हैं। कुछ केमिकल आने लगे हैं आजकल। पहले क्या करते थे हम लोग, चावल में या भूसे के अंदर जो भूसा होता है उसके अंदर लगा डाल देते थे तो पक जाता था। बट अब क्या केमिकल का इस्तेमाल होने लगा है। These are chemical, ये ऐसे केमिकल हैं, एजेंट हैं which are use to ripe fruit artificially, जिससे कि हम लोग फ्रूट को आर्टिफिशियली पकाते हैं। राइप मतलब पकाना। They are use during pre harvest, post harvest, storage and transporter. कब कब इनका इस्तेमाल हो सकता है? प्री हार्वेस्ट है ना, यानी कि जब उनको हमने काटा नहीं है, फल लगा हुआ है। पोस्ट हार्वेस्ट हमने तोड़ लिया कच्चा, उसके बाद स्टोरेज के टाइम पे या ट्रांसपोर्ट के टाइम पे हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दे इंक्लूड, इसके अंदर क्या क्या चीजें होती हैं आर्टिफिशियल राइपनिंग में, कलर चेंज कर सकते हैं या एक्सेलरेट राइपनिंग है ना, हम लोग कलर वगैरह कुछ केमिकल डाल के चेंज करने की कोशिश करते हैं या उसे पकाने की जो प्रक्रिया है उसे एक्सेलरेट करेंगे, बढ़ा देते हैं इन केमिकल की हेल्प से। सब most commonly used artificial ripeners, ये नाम तुमको चारों याद होने चाहिए। कैल्शियम कार्बाइड सबसे ज्यादा इसका इस्तेमाल होता है, बैन भी हो गया ये। इथेफोन, इथरल, इथाइलिन ग्लाइकॉल या ठीक है इथाइलिन सी टू एच फोर, इन चार का इस्तेमाल किया जाता है। ये चारों तुम्हें पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है नाम। अब कुछ खास वेरी इंपॉर्टेंट कौन सा है? कैल्शियम कार्बाइड। क्यों? क्योंकि ये थोड़ा डेंजर भी है। आओ देखें, कैल्शियम कार्बाइड फॉर्मूला पता होना चाहिए। It widely used chemical to hasten, hasten मतलब पकाने के लिए या कोई चीज लाने के लिए, राइपनिंग, राइपनिंग को लाने के लिए इसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है। Calcium carbide react with moisture, ये मॉइस्चर जो होता है पाउडर होता है, मॉइस्चर के साथ रिएक्ट करता है एयर में टू प्रोड्यूस एसिटाइलिन गैस। ये याद रखेंगे, क्या बनाता है अपने अंदर, ये रिएक्ट करने के बाद क्या बनाता है, एसिटाइलिन गैस बनाता है। ठीक है, it contain traces of arsenic and phosphorus, इसके अंदर बहुत थोड़ी मात्रा में, बहुत थोड़ी मात्रा में आर्सेनिक और फॉस्फोरस पाया जाता है, which are toxic and may be hazardous to health. ये याद रखेंगे पॉइंट को। ठीक है, इट इज कार्सिनोजेनिक, ये है ना, ये मैंने कहा ना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये है, इससे कार्बाइड का इस्तेमाल करना बैन है। ठीक है, कार्सिनोजेनिक है, कैंसर कॉजिंग है, and believe to affect the nervous system by reducing supply of oxygen to the brain. और ये माना जाता है कि ये हमारे ब्रेन की सप्लाई की ऑक्सीजन को रोक देता है, इससे क्या होता है, हमारा नर्वस सिस्टम अफेक्ट होता है। It is banned under rule 44 A of PFA, prevention of food adulteration rule 1955, ये बैन है। क्लियर है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट है हमारे पास वो क्या है, ethephon, ethereal. Ethephon is 2 chloroethyl phosphonic acid which penetrate into the fruit and decomposes the ethylene, decomposes to ethylene. देखो अल्टीमेटली पकाने का काम तो कौन कर रहा है, इथाइलिन कर रहा है, जो एसिटाइलिन था, ठीक है ना। तो ये भी क्या करता है, ये पेनिट्रेट इनटू द फूड, ये फूड में बन अंदर घुस जाता है, और ये क्या था, ये हवा में बदलता था, है ना, गैस बना रहा है ये।
ये खाने के अंदर चला जाएगा। It is commercially available plant growth regulator which is a source of ethylene. ये कॉमर्शियली अवेलेबल है, ये एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर होता है which is plant growth regulator समझते हो ना, पढ़ा होगा क्लास इलेवेंथ में, जो हार्मोन्स होते हैं प्लांट के, ठीक है ना, जो प्लांट की ग्रोथ को रेगुलेट करते हैं। ये सोर्स होता है इथाइलिन का, similar to the produce during the ripening process. ये ठीक वैसे ही काम करता है जैसे कि जब फल पकने वाला होता है तभी भी प्लांट अपने अंदर क्या बनाता है, इथाइलिन बनाता है, ठीक उसी तरीके से ये काम करता है। The government of India has allowed the use of ethephon for ripening of fruit as it is less harmful. Government of India ने इसको अलाउ किया हुआ है, ये कम हार्मफुल है। Fruit ripened with ethereal have more acceptability and more shelf life than fruit ripened with calcium carbide. ठीक है ना, कहीं ना कहीं ईथरल से हम राइप कर रहे हैं तो ज्यादा एक्सेप्टेबल है, ज्यादा सही माना जाता है और उसकी शेल्फ लाइफ भी ज्यादा होती है, मतलब ज्यादा देर तक वो पका हुआ रह सकता है। Use to treat fruit either by dipping और फ्यूम्स, है ना, हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, फ्रूट को डिप कर देंगे या उसके फ्यूम्स, है ना, ईथरल के फ्यूम्स के फ्यूम्स पैदा करते हैं और फ्यूम्स के अंदर उसको रख देंगे। खाने यहाँ पे पूरे कमरे में क्या हो गया है, फ्रूट रखा हुआ और उसके फ्यूम्स छोड़ दिए, फ्यूम्स उसके अंदर घुसेंगे और इथाइलिन पैदा करेंगे। फिर in Tamil Nadu a solution has been developed for ripening. A mixture of water 5 litre, ethephon 10 ml and NaOH 2 gram kept in wide mounted vessel. This vessel is placed inside the ripening chamber. अब देखो कैसे बनाया कैसे जा रहा है ये। इथेफोन को ले लिया, ठीक है, 5 लीटर पानी ले लिया, NaOH ले लिया और उसको रख करके राइपनिंग चैम्बर, जहां जिस चैम्बर में फ्रूट रखे हो उसमें रख दिया, near the fruit and the room is sealed. Room को सील कर दिया जाता है, air tight would be release ethylene gas. अब क्या हो गया है, रूम मेरा सील है, हवा अंदर बाहर नहीं जा सकती है। इस सोल्यूशन में से क्या निकलेगा, इथाइलिन गैस निकलेगा, which naturally facilitate ripening of fruit. इससे क्या है, फ्रूट नेचुरली पकेगा, any harmful effect without any harmful effect, और कोई भी हार्मफुल इफेक्ट उसके नहीं होते हैं। Ethephon is sold under commercial name Floral या सेपा। सेपा या जो इसका कॉमर्शियल नेम है, जिस पैकेट में आते हैं, ये कॉमर्शियली जिस नाम से बेचे जाते हैं, ये वो नाम दे रखे हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्या बोल रहे हैं। फिर कह रहा है ये कैल्शियम कार्बाइड एस्पेक्ट, कुछ पहलू देख लें हम लोग इन दोनों के, तो लीगली देखें तो ये बैन हो रखा है, ठीक है ना, दोनों में कंपैरिजन करें तो ये बैन है, ये डब्ल्यू एच ओ एफ डी ए से अप्रूव्ड है, पनिशेबल अंडर लॉ है, इंटरनेशनली प्रेफर्ड, इथाइलिन प्रीफर किया जाता है, कार्बाइड बैंड है। Health hazardous and carcinogenic affecting all vital organ, हमारे जितने भी वाइटल ऑर्गन है, लिवर किडनी सबको अफेक्ट कर रहा है, कंप्लीटली सेफ एंड नेचुरल है ये, ठीक है ना, इथाइलिन जो है हमारे पास। नेक्स्ट आते हैं quality of produce, dry skin, less aroma, है ना, स्किन सूख जाती है, खुशबू नहीं है, पॉसिबली ग्रीन पैचेस, है ना, उसके बाद क्या है, ग्रीन पैचेस रहते हैं, खुशबू नहीं होती है। Uniform appearance, soft skin, natural aroma. ये किसकी बात हो रही है, स्किन वगैरह की, जो हमने जैसे मान लो आम पका रहे हैं तो आम जो पका, तुम कई बार देखोगे कुछ पके हुए आम एकदम ऐसा लगता है फ्रेश है, और कुछ पके हुए आम रहते हैं सुकड़े हुए से रहते हैं, सुकड़न रहती है, ड्राई स्किन, ऐसा लगता है मुरझाया हुआ है।
उसमें खुशबू भी नहीं होगी। पॉसिबल ग्रीन पैचेस, जगह जगह पे ग्रीन ग्रीन से पैच रहते हैं, एक समान नहीं रहता है, इसमें ऐसा नहीं रहता है, ठीक है ना। Weight loss more than thirteen percent, less than seven percent, तो ओवरऑल फ्रूट का जो वेट लॉस होता है इसमें ज्यादा होता है, उसमें कम होता है। ट्रांसपोर्ट लॉस इसमें ज्यादा होता है, इसमें कम होता है। सेल्फ लाइफ पांच दिन more prone to rot twelve percent है, पांच दिन के अंदर लगभग बारह परसेंट ये खराब हो जाता है। ये लेस प्रोन टू रोट है ना, इसमें से सिर्फ तीन परसेंट ही खराब होता है। अगर इससे पकाते हैं तो ये सिर्फ तीन परसेंट ही खराब होता है पांच दिन के अंदर, ये लगभग बारह परसेंट खराब हो जाता है, होने की संभावना होती है। मार्केट डिमांड इसकी डिक्रीज होती जा रही है, इसकी बढ़ती जा रही है। क्लियर है? तो जो इंपॉर्टेंट था उसको मैंने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है। अब मेन चीज हमें जो यहाँ समझनी है हेल्थ हजार्ड, वो कहीं ना कहीं हमको हेल्थ हजार्ड समझ में आ ही गए हैं कि ये क्या है, हार्मफुल होते हैं, कार्सिनोजेनिक कैंसर वगैरह प्रोड्यूस करते हैं। अब समझते हैं इसको। Calcium carbide is known as carcino, calcium carbide की ही मेन कहानी रहेगी, ठीक है ना, उसी के बारे में ज्यादातर बातें आएंगी। नोन एज कार्सिनोजेन, कार्सिनोजेन मतलब कैंसर पैदा करता है, अ कैंसर प्रोड्यूसिंग केमिकल। तो कैल्शियम कार्बाइड क्या है, एक कैल-, आ, कैंसर प्रोड्यूसिंग एजेंट है। Irrespective of what quantity you may consume, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इररेस्पेक्टिव है कि तुम कितनी क्वांटिटी लेते हो। The chemical is known to have harmful effect on the liver and other parts of the body. थोड़ा लो चाहे ज्यादा लो, वो लिवर या और दूसरे पार्ट्स पे अफेक्ट करता ही करता है। It also contain traces of arsenic and phosphorus, इसके अंदर आर्सेनिक और फॉस्फोरस हाइड्राइड थोड़ा सा पाया जाता है। The early symptoms of arsenic और फॉस्फोरस पॉइजनिंग इंक्लूड वॉमिटिंग। शुरुआत के जो लक्षण होते हैं आर्सेनिक और फॉस्फोरस पॉइजनिंग के, उसमें उल्टी आएगी, burning sensation in the chest, chest में जलन हो सकती है, एंड एब्डोमेन, पेट में जलन हो सकती है, डायरिया हो सकता है, थर्स्ट, प्यास लगेगी, कमजोरी से लगेगी, डिफिकल्टी इन स्वेलिंग, कुछ चीज खाएंगे तो निगलने में दिक्कत आएगी, इरिटेशन हो सकता है, इरिटेशन होता है जलन सी, मतलब जलन सा रहता है, और burning of the eye and the skin, skin में इचिंग वगैरह सी रहेगी, जलन सी मचेगी, परमानेंट आई डैमेज हो सकती है, आई हमेशा के लिए खराब हो सकती है, अल्सर्स टू स्किन हो सकते हैं, स्किन के ऊपर छाले पड़ सकते हैं, irritation in the mouth, mouth में जलन वगैरह हो सकती है, नोज में हो सकती है, गले में हो सकती है, थ्रोट सोर, गले में खराशें हो सकती हैं, सोर मतलब cough and wheezing and shortness of breath, है ना, कफ हो सकता है, सांस लेने में दिक्कत आ सकती है, shortness of breath may also occur soon after exposure to the chemical. Higher exposure may cause buildup of fluid in the lungs, और बहुत ज्यादा अगर केमिकल खा लिया है तो ये लंग्स के अंदर पानी जमा कर देता है। तो तमाम इसके ये क्या है, लक्षण हैं जो देखने को मिलते हैं। Eating artificially ripened mangoes cause stomach upset. जो आर्टिफिशियली मैंगो होता है ना, लोग पका हुआ खाते हैं, तो उससे हमारे क्या होते हैं, पेट भी गड़बड़ होते हैं, because the alkaline substance is an irritant that erode the mucosal tissue. जो अल्कलीन होता है ना, अल्कलीन सब्सटेंस होता है इसका, आ, कार्बाइड का, वो पेट में जाके हमारा म्यूकोसल टिश्यू जो होता है, पेट के ऊपर की सबसे ऊपर की परत जो होती है, उसको इरोड, इरोड मतलब छील देता है, उसे खराब कर देता है in the stomach and disturb the intestinal function. और इस तरीके से जो हमारा इंटेस्टाइन का फंक्शन है उसे डिस्टर्ब करता है। प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर, बहुत लंबे समय से अगर एक्सपोजर करेंगे टू द केमिकल का, could lead to peptic ulcer. क्या हो जाएगा, पेप्टिक अल्सर, पेट के अंदर अल्सर हो सकते हैं।
In human acetylene is not acutely toxic if it is below the permissible level. जो एसिटाइलिन है जो पकाने के लिए हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, एक खास लेवल के नीचे है तो, तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन whereas if it exceed the limit, अगर वो उस लेवल को क्रॉस कर देगा, then its inhalational can cause unconsciousness. तो जब उसको सूंघते हैं तो क्या हो सकता है, हम लोग बेहोश हो सकते हैं, unconsciousness. And it may affect the neurological system by including prolonged hypoxia. और ये हमारे न्यूरो, अ, दिमागी तंत्र को नुकसान पहुंचा सकता है बाय प्रोलॉन्ग्ड हाइपोक्सिया, और that is deficiency of oxygen. Oxygen नहीं मिलती है इसको सूंघने की वजह से, तो हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो क्या हो सकता है, डैमेज हो सकता है। क्लियर है? Finding related to carbide poisoning, ये सारे ल-, वो हैं, है ना, क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, क्या क्या इसके हजार्ड्स हैं, तो सारे नुकसान ही नुकसान है इसके। Finding related to carbide poisoning have reported headache. क्या क्या होगा अगर कार्बाइड पॉइजनिंग हो गई तो क्या क्या होने वाला है, सर दर्द होगा, डिजीनेस आएगा, चक्कर जैसा लाएगा, मेमोरी लॉस, कुछ चीजें याद करते हैं भूलने लगेंगे, मूड डिस्टर्बेंसेस, हमारा मूड जो है डिस्टर्ब रहेगा, मेंटल कंफ्यूजन रहेगी, स्लीपीनेस, नींद जैसी आती रहेगी, सेरेब्रल एडिमा, हमारा जब सेरेब्रल पार्ट होता है दिमाग का उसमें सूजन आ जाती है, एंड सीजर, दौरे पड़ सकते हैं। अदर इफेक्ट इंक्लूड नमनेस, जो दूसरे इफेक्ट है उसमें सुन्नपन आ जाएगा पैरों में, हाथों में, जनरल वीकनेस, पूरे शरीर में कमजोरी लग सकती है, cold and damp skin, skin ठंडी पड़ सकती है, low blood pressure, BP low हो सकता है। Although most cases of arsenic and phosphorus poisoning are detected before they become fatal, ज्यादातर केस में ये डिटेक्ट हो जाते हैं घातक होने से पहले। Pregnant women are particularly vulnerable as the chemical residue in the fruits could lead to miscarriage. जो प्रेग्नेंट वुमेन के केस में क्या है, ये उनको मिसकैरेज है ना, जो बच्चा गिर जाता है तो बच्चा जो गिरने के लिए बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, तो प्रेग्नेंट वुमेन को बचना चाहिए आर्टिफिशियली पकाए हुए फ्रूट को खाने से। बात समझ में आ रही है? ओके, नाउ वो हो गया हमारे पास, आ, जो हम लोग केमिकल इस्तेमाल करते हैं पकाने के लिए। ये क्या है, पेस्टिसाइड। पेस्टिसाइड का इस्तेमाल क्यों करते हैं? जिससे कि पेस्ट हमारी फसल को नुकसान ना करें। क्लियर है बातें? क्लियर है बातें? तो आओ देखते हैं अब हम लोग कि किस तरीके से जो पेस्ट है वो, अ, या पेस्टिसाइड का इस्तेमाल जो हम लोग करेंगे वो ह्यूमन हेल्थ के लिए किस तरीके से नुकसानदायक है। तो आओ देखें जरा इसको। तो कह रहा है pesticides can cause short term adverse health effect. Short term, कुछ देर के लिए, शॉर्ट टर्म बहुत लंबा नहीं रहेगा, कॉल्ड एक्यूट इफेक्ट है ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्यूट इफेक्ट है ना, जो क्रोनिक लंबे होते हैं उनको क्रोनिक कहा जाता है। As well as chronic adverse effect that can occur months और ईयर आफ्टर एक्सपोजर। जब आप एक बार पेस्टिसाइड आपका लग जाता है, खा लिया, तो कई बार तो ऐसा होगा शॉर्ट टर्म तुरंत ही असर दिखा देगा, और कई बार ऐसा होगा लॉन्ग टर्म, कई सालों और उसके बाद जाकर के एक्सपोजर, एक्सपोजर मतलब जब आपने उसको खा लिया है या आपके शरीर में लग गया है या आपकी आंख में चला गया है, इस टाइप से जब हो जाता है तो कई बार असर तुरंत आता है एक्यूट, कई सालों के बाद आता है क्रोनिक। ठीक है।
Examples of acute health effect, acute health effect के एग्जांपल क्या है? स्टिंगिंग आई, आंखों में चिलचिलापन आएगा, रैशेस पड़ जाएंगे जो लाल लाल से पड़ जाता है, रैशेस हो जाता है, ब्लिस्टर छाले पड़ जाएंगे, लाल लाल धक्के से पड़ जाएंगे, ब्लाइंडनेस अंधापन आ सकता है, जी मिचलाएगा, डिजीनेस चक्कर आएंगे, डायरिया, डेथ या मौत भी हो सकती है। Example of non chronic effects are, chronic effect का एग्जांपल की बात करें तो कैंसर हो सकता है, बर्थ डिफेक्ट हो सकते हैं, पैदा जो बच्चे पैदा होते हैं, रिप्रोडक्टिव हार्म जो रिप्रोडक्शन का जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं आपका वो दिक्कत हो सक-, कर सकता है, इम्यूनोटॉक्सिसिटी इम्यून सिस्टम आपका डिफेक्ट कर जाएगा, neurological and developmental toxicity, body जो ग्रो कर रही है और जो आपका न्यूरोलॉजिकल दिमागी तंत्र है वो डिस्टर्ब हो सकता है, खराब हो सकता है, and disruption of endocrine system, और आपका जो एंडोक्राइन सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो सकता है। तो देख सकते हो यही चीज पीछे भी थी कहीं ना कहीं, तो दोनों में कहीं ना कहीं चीजें काफी हद तक सेम है, तो याद कर लोगे एक ही का दोनों में लिख सकते हो। Some people are more vulnerable, कुछ लोगों में बहुत ज्यादा ही असर हो जाता है, है ना, कुछ लोगों में थोड़ा सा खा लिया या थोड़ा सा लग गया शरीर पर तो बहुत ज्यादा इफेक्ट कर देता है। And other than others to pesticide impact, है ना, कुछ लोग बहुत ज्यादा वुलनरेबल हैं, छुआ मुआ टाइप के, उनको बहुत जल्दी असर होता है। फॉर एग्जाम्पल इन्फेंट्स, कौन आता है इस कैटेगरी में? इन्फेंट्स आ गया, यंग चिल्ड्रंस है ना आ गए, are known to be more susceptible, ये ज्यादा ससेप्टिबल है, इनको ज्यादा जल्दी अफेक्ट करता है देन अडल्ट। एक अडल्ट ने अगर थोड़ा सा खा लिया है या एक बच्चे ने खा लिया है तो अडल्ट को उतना असर नहीं होगा, टॉक्सिक नहीं करेगा जितना कि एक बच्चे के ऊपर करेगा, ठीक है ना। Farm workers and pesticide applicators are also more vulnerable because they receive greater exposure. अब जो फार्म वर्कर हैं या जो पेस्टिसाइड डालते हैं वो तो हर साल डालते हैं, है ना, हर समय डालते रहते हैं, तो उनके ऊपर असर ज्यादा देखने को मिलता है क्योंकि वो हर समय उसके टच में रहते हैं। क्लियर है बातें? नाउ अब यहाँ पे फिर वही सब बातें आ गई। एक्यूट या इमीडिएट हेल्थ इफेक्ट, कौन कौन से हैं एक्यूट और immediate health effect? Immediate health effect from pesticide exposure include irritation of the nose, नाक में ना खुजली होने लगती है, पानी जैसा आता है, गले में खराश हो जाएगी, स्किन कॉजिंग बर्निंग, स्किन में जलन होगी, stinging and itching as well as rashes and blisters, है ना, स्किन के ऊपर छाले जैसे पड़ जाएंगे, खुजली होना लगेगी, रैशेस, रैशेस होते हैं लालपन सा पड़ जाता है, ठीक है, नॉइज या जी मिचलाएगा, चक्कर आएंगे, डायरिया हो जाएगा, ये सब कॉमन लक्षण है, ठीक है ना। People with asthma may have very severe reaction to some pesticide, जिनको अस्थमा होता है उनको कई बार ये, आ, पेस्टिसाइड से बड़ा सीवियर रिएक्शंस होते हैं, पर्टिकुलरली पायरिथ्रिन या पायरिथिनॉड, ऑर्गेनोफॉस्फेट एंड कार्बामेट पेस्टिसाइड। तो ध्यान रखना आस्थमेटिक पेशेंट को, यानी कि अब तुमको पता होना चाहिए, अब अगर किसी को कोई दिक्कत होती है अपने आसपास में गांव देहात के क्षेत्र में आप जाते हो तो समझा देना कि जिन पेस्टिसाइड के अंदर ये वाले केमिकल हैं तो आस्थमेटिक लोग उनसे दूर रहें, वो लोग ना छिड़कें इसको, ठीक है। In many cases symptoms of pesticide poisoning mimic symptoms of cold और the flu. कई बार क्या होता है पेस्टिसाइड पॉइजनिंग हो गई है और वो खांसी जुकाम जैसा हो जाता है तो हमें लगता है कि शायद सर्दी लग गई है काम करते हुए, बट वो लक्षण किसके होते हैं? पेस्टिसाइड के होते हैं। Since pesticide related illness appear similar or identical to other illness, pesticide poisoning are often misdiagnosed and underreported. अब क्योंकि इसके लक्षण है ना, सर्दी खांसी जुकाम जैसे अदर लक्षणों जैसे होते हैं। तो इसीलिए क्या है, ये अंडर रिपोर्टेड है, उतना ज्यादा इसके डेंजर या लोगों ने इसको रिपोर्ट नहीं किया कि हाँ पेस्टिसाइड की वजह से ऐसा हो गया है, या ये डायग्नोज नहीं हो पाता। आदमी जा रहा है डॉक्टर के पास कि डॉक्टर साहब हमने खेतों में काम किया, हमें खांसी जुकाम हो गया। अब क्या पता वो खांसी जुकाम पेस्टिसाइड की वजह से हुआ है, तो पता नहीं चल पा रहा है। Immediate symptoms may not be severe enough, जो तुरंत वाले सिम्टम्स होते हैं वो उतने ज्यादा घातक नहीं होते हैं, severe enough to prompt an individual to seek medical attention. अब तुरंत खांसी जुकाम हल्का फुल्का हुआ तो वो तुरंत क्या करता है, अटेंशन मतलब मेडिकल, वो सोचता है ठीक है यार खांसी जुकाम हो गया वो ठीक है। तो क्या कह रहा है, immediate symptoms may not be severe enough to prompt, prompt करे मतलब कि वो कोई जाए, कोई इंडिविजुअल और ढूंढे क्या मेडिकल अटेंशन, है ना। लिखने का तरीका है कि वो मेडिकली जा करके अपना इलाज कराए, वो इतना सीवियर नहीं होता तो लोग जाते भी नहीं है। Chronic long term health effect देखें क्या है। Chronic health effect include cancer and other tumours, brain and nervous system damage, brain और नर्वस सिस्टम डैमेज हो जाएगा, बर्थ डिफेक्ट, वही सारे आगे ऊपर वाले, इनफर्टिलिटी, बांझपन आ जाएगा, and other reproductive problem and damage to liver, kidney, lungs and other body organ, है ना। लगभग दोनों के क्या है, सेम है जो ऊपर हमने पढ़ा था आर्टिफिशियल राइपनिंग वाला। Chronic effect may not appear for week, months और इवन ईयर, है ना। जो क्रोनिक इफेक्ट होते हैं वो हफ्तों या महीनों, कई बार सालों तक नहीं दिखाई पड़ते हैं, आते ही नहीं है, है ना। जब एक बार चला गया, खा लिया हमने, पता चला गलती से पी लिया और थोड़ा बहुत कुछ लगा ठीक है, अब लग रहा है कि यार अब तो ठीक चल रहा है, लेकिन उसका असर फिर कई बार सालों बाद आता है। Making it difficult to link health impact of pesticide. अब एक डेढ़ साल बाद कोई दिक्कत होना अचानक से स्टार्ट हो रही है, आदमी समझ ही नहीं पा रहा यार ये हुआ क्यों, अचानक से कैसे हो गया ये, है ना, लिंक ही नहीं कर पाता वो। Pesticide have been implicated in human studies of leukaemia, है ना। तो पेस्टिसाइड से ल्यूकेमिया, लिम्फोमा, सब कैंसर है, ये सब cancer of the brain, breast, prostate, testis and ovary, मतलब कहीं ना कहीं ये कैंसर, जितने टाइप के कैंसर है उनको ये पैदा कर रहा है। Reproductive harm from pesticide include birth defect. Reproductive harm क्या हो रहे हैं, रिप्रोडक्टिव बर्थ डिफेक्ट हो रहे हैं, स्टिल बर्थ हो रहा है, है ना, बर्थ रुक जा रहा है, स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन, अपने आप से मिसकैरेज हो जा रहा है, अबॉर्शन हुआ जा रहा है, स्टेरिलिटी, बांझपन आ रहा है, इनफर्टिलिटी, है ना। तो कहीं ना कहीं जितने भी हमारे रिप्रोडक्शन को लेकर डिफेक्ट्स होते हैं वो सारे कहीं ना कहीं इस, इसकी वजह से क्रिएट हो रहे हैं। तो कैंसर और रिप्रोडक्शन को लेकर के यानी कि कहीं ना कहीं बच्चे पैदा होना कम हो जा रहा है। Endocrine disruptor are chemical that, जो एंडोक्राइन डिसरप्ट, जो हमारे हार्मोनल, एंडोक्राइन क्या पैदा करते हैं, हार्मोन्स हमारी बॉडी में बनाते हैं। तो एंडोक्राइन डिसरप्टर्स आर केमिकल, ये वो केमिकल हैं often at extremely low doses interfere with important bodily function by mimicking और ब्लॉकिंग हार्मोन। ये बहुत थोड़ी मात्रा में हमारी बॉडी में जाते हैं और जो ये जो हमारे एंडोक्राइन सिस्टम को डिस्टर्ब करते हैं, ऐसे पेस्टिसाइड बहुत थोड़ी मात्रा में बॉडी में जाकर के उसी के जैसा बिहेव करेंगे, मिमिक करेंगे या ब्लॉक करवा देंगे हार्मोन को, ठीक है, the chemical messenger that calculate in the blood. अच्छा, हार्मोन के बारे में बता दिया यहाँ पर। हार्मोन्स क्या होते हैं, या तो हार्मोन्स को क्या करते हैं ये उसकी जैसा ही मिमिक्री करेंगे कि हाँ ठीक है, तो बॉडी को लगेगा अच्छा हार्मोन आया, चलो वो वाला काम करते हैं, या ब्लॉक कर देगा हार्मोन को। हार्मोन पता ना क्या होता है, हमारी बॉडी में जो निकलता है ग्रोथ हार्मोन वगैरह जैसे ना, तो उसका डेफिनेशन दे दी है हार्मोन्स की। The chemical messenger that circulate in the body and regulate any body process including metabolism, brain development, the sleep cycle and stress response. ये केमिकल होते हैं, मैसेंजर होते हैं जो हमारी बॉडी, बॉडी में घूमते रहते हैं और ये सारे काम करवाते हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, हार्मोन्स बोलते हैं। क्लियर है? तो कहीं ना कहीं यहाँ पर देखो जनरल बातें, अब जैसे ये लॉन्ग टर्म इफेक्ट है, लंबी लंबी लाइनें नहीं लिखनी है तो मेन मेन बीमारियां लिख लो, कैंसर, ट्यूमर, ठीक है, एंडोक्राइन डिसरप्टर और बर्थ डिफेक्ट, स्टिल बर्थ, ये मेन मेन बीमारियां लिख करके अपने आंसर को तुम पूरा कर सकते हो, ठीक है ना। बताऊंगा इसको भी मैं बाद में कि किस तरीके से इसमें शॉर्ट निकाल सकते हो। नाउ अब क्या कह रहा है, Some pesticides act as endocrine disruptor and have been shown to cause serious harm to animal including cancer, sterility and developmental problems. तो ठीक है, वही सारी बातें आ गई यहाँ पर। कुछ पेस्टिसाइड एक्ट करते हैं एंडोक्राइन, हमारा एंडोक्राइन को डिस्टर्ब कर देंगे और ये एनिमल से लेकर के एनिमल को डिस्टर्ब करते हैं including cancer, sterility and developmental problem, यानी कि बॉडी जो है प्रॉपरली ग्रो नहीं करती अगर बच्चों में हो गई है तो। Similar impact have been associated with human exposure to these chemical, और अगर ह्यूमन एक्सपोज कर जाते हैं तो उनके अंदर भी यही सारे इफेक्ट दिखाई पड़ते हैं। क्लियर है बातें? लंबा लंबा सिर्फ समझाने के लिए मेन मेन लाइन निकाल लोगे, मेन मेन हेडिंग की इनसे क्या क्या दिक्कत आती है, काफी है लिखने के लिए। Childrens are more vulnerable to pesticide exposure, बच्चों के ऊपर असर ज्यादा होते हैं, या हम लोग यूं कह लें बच्चे जल्दी इससे अफेक्ट होते हैं। वल्नरेबल मतलब जिनके ऊपर असर जल्दी हो जाए, और पेस्टिसाइड एक्सपोजर मतलब पेस्टिसाइड के एक्सपोज होने पर, यानी कि अगर पेस्टिसाइड वो खा लिया है, लग गया शरीर पर, टच हो गया, तो बच्चों के ऊपर असर ज्यादा जल्दी होता है। Children are more vulnerable to pesticide exposure because their organ, nervous system and immune system are still developing. क्यों ऐसा होता है? क्योंकि उनके बॉडी की जो सिस्टम है वो अभी भी डेवलप कर रहे हैं, पूरी तरीके से ग्रो नहीं हुए हैं। Children are also less able to detoxify and excrete pesticide. Children की बॉडी में इतना अच्छा मैकेनिज्म अभी तक क्रिएट नहीं हो पाया है कि वो उसको डिटॉक्सिफाई कर लें और बॉडी से एक्सक्रीट कर दें, यानी कि बाहर निकाल दें। Exposure during certain early development periods can cause permanent damage. अगर बहुत पहले ही मान लो बच्चा एक दो साल का, तीन साल का, घर में केमिकल पड़ा हुआ लग गया बच्चे का, बच्चे ने पी लिया, तो बच्चे की डेवलपमेंटल ग्रोथ में बहुत ज्यादा असर पड़ सकता है। In addition to being more vulnerable to pesticide toxicity, children's behavior and physiology make them more likely to receive greater pesticide exposure than adult. बच्चों को बिहेवियर भी ऐसा होता है जिसकी वजह से उनको जल्दी केमिकल लग जाता है। क्यों समझते हैं। Most pesticide exposure occur through the skin and children have more skin surface for their size than adult. Surface area समझते हो ना, सरफेस एरिया बच्चे का मैं कह रहा हूं, यहाँ लिखा हुआ children have more skin surface. बच्चे का हम लोग कहोगे सर बच्चा छोटा तो उसका सरफेस कैसे ज्यादा हो गया? अब समझो सरफेस कैसे ज्यादा हो गया। जैसे कि मैं कह रहा हूं ये एक क्यूब है, ठीक है। अभी देखो इसमें कितने सरफेस है, एक दो तीन चार पांच और पीछे वाला छह। अब इसी को मैं आधा कर दूं, सपोज कितना कर दूं, आधा कर दूं, छोटा हो गया ये। अब तो अब देखो, यानी कि अब मैं तुमसे कहूं अगर कि पहले इस वाले में ये मान लो एडल्ट मान लो, क्या मान लो, एडल्ट, तो इस वाले में कितने फेसेस थे, छह, एक दो तीन चार पांच छह, छह फेसेस थे, छह जगह केमिकल लग सकता था। इसमें देखो कितने हैं, एक दो तीन चार पांच छह, छह इसमें भी है, छह इसमें भी, यानी कि एक सरफेस बढ़ गया, साइज छोटा हुआ तो सरफेस बढ़ गया, ठीक है। तो बच्चा छोटा होता है उसके हिसाब से उसका सरफेस ज्यादा माना जाता है, माना क्या जाता है, होता ही ज्यादा है। बॉडी छोटी है उसके साथ जो सरफेस का रेशो निकालेंगे तो बच्चे का ज्यादा निकलता है, तो इसीलिए बच्चे का स्किन का सरफेस क्या है, ज्यादा होता है। तो अगर थोड़ा उतनी मात्रा में अगर एक अडल्ट को लगे केमिकल और एक बच्चे की स्किन पर लग जाए तो बच्चे के ऊपर असर ज्यादा आता है। Children have high respiratory rate, बच्चों का जो रेस्पिरेटरी रेट है, सांस लेने की जो प्रक्रिया बड़ा तेज होती है, वो बहुत तेज से सांस लेते हैं क्योंकि डेवलपमेंट ग्रोथ चल रही होती है उसकी। And so inhale airborne pesticide, तो मान लो हम लोग एक सेकंड में ले रहे हैं सोलह बार सांस, तो बच्चा ले रहा है एक सेकंड में बीस या पच्चीस बार सांस, तो एक सेकंड, एक मिनट के अंदर वो पच्चीस बार इनहेल कर रहा है पेस्टिसाइड को, है ना, इनहेल सूंघ रहा है। एयरबॉर्न पेस्टिसाइड जो एयरबॉर्न यानी कि जो पेस्टिसाइड की जो आ, हवा में पार्टिकल्स हैं, ड्रॉपलेट्स हैं, at a faster rate than adult. Children also consume proportionately more food and water. बच्चा खाना पीना भी ज्यादा खाता है, मान लो कहीं फैला हुआ है तो एडल्ट तो दिन में तीन बार खाएगा, बच्चा दिन भर खा ही रहा है, तो लगातार कहीं ना कहीं टच कर रहा है और उसको खा ही रहा है वो। And pesticide residue than adult with their increased contact with floor. ऐसा ऐसा क्यों हो रहा है, बच्चा लगातार जमीन को छू रहा है, ठीक है। Lawn and playground, children's behaviour also increases their exposure to pesticide. तो इस तरीके से कहीं ना कहीं बच्चों का जो बिहेवियर है वो कहीं ना कहीं अगर आपके घर में केमिकल इस्तेमाल होता है तो कहीं ना कहीं उस केमिकल को इसलिए हमेशा अलग रखना चाहिए, उस कमरे में ना रखें जहां बच्चे खाते पीते हैं या खेलते हैं। क्लियर है? आगे आते हैं अब health effect of certain classes of pesticide. कुछ खास क्लासेस हैं पेस्टिसाइड के, उनके हेल्थ इफेक्ट देख लें। तो हेल्थ इफेक्ट तो तुम लोगों को पता चल चुका है, कैंसर, दिमाग का ये वो, तो वो कहीं ना कहीं कॉमन ही है। तो एक पेस्टिसाइड होता है जिसके अंदर ऑर्गेनोफॉस्फेट्स और कार्बामेट्स पाए जाते हैं। तो इनका क्या कहानी है, these pesticides are like nerve gas. ये नर्व गैस की तरह कहां होती हैं, दिमागी, है ना, जो दिमाग पे गैस चढ़ती है। दे अटैक द ब्रेन, ये ब्रेन पे अटैक करती हैं और नर्वस सिस्टम पे अटैक करती है, interfering with nerve signal transmission, इसीलिए हम लोग इसे नर्व गैस कहते हैं। ध्यान रखना, नर्व गैस कौन से वाले केमिकल्स हैं। सिम्टम्स में क्या क्या आता है, सरदर्द होगा, जी मिचलाएगा, डिजीनेस, चक्कर से आएंगे, वॉमिटिंग, चेस्ट पेन, चेस्ट में दर्द होगा, diarrhoea, muscle pain, confusion, confusion होने लगती है, डायरिया होने लगेगा। तो कॉमन है सिम्टम्स, है ना, तो जरूरी नहीं है कि सब याद ही रखो, कॉमन कॉमन सिम्टम्स निकाल के अलग करके वो सब में लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
इन सीवियर पॉइजनिंग, अगर सीवियर पॉइजनिंग हो गई है, पॉइजनिंग बहुत ज्यादा गलती से खा लिया है, ठीक है, सिम्टम्स कैन इंक्लूड कन्वर्जन्स, है ना, एक तरह से दौरे पड़ेंगे, डिफिकल्टी ब्रीथिंग, सांस लेने में दिक्कत आएगी, इनवॉलंटरी यूरिनेशन, पेशाब अपने आप हो जाएगी, पता नहीं चलेगा, कोमा कोमा में जा सकता है इंसान और मौत भी हो सकती है। Acute poisoning of the nervous system by these pesticide affect hundreds of thousands of people around the world each year. ठीक है, इसको छोड़ देंगे इस लाइन को, मेन मेन दिक्कत क्या है उसको हम लोग समझ ले यहाँ पर। तो ऑर्गेनोफॉस्फेट और कार्बामेट से क्या दिक्कत आती है, क्लियर होगी बातें। Now soil fumigants, soil fumigants मतलब सॉइल में डाल देते हैं उसके अंदर फिर क्या निकलेंगे, फ्यूम्स निकलेंगे। These pesticides are applied to soil, ये सॉइल में डाले जाते हैं, फॉर्मिंग अ गैस, ये फिर गैस में बदल जाते हैं, that is toxic to nematode. जो नीमाटोड्स होते हैं एक खास तरह के कीड़े होते हैं जो जड़ों में पाए जाते हैं, ये उनको क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। Fungi, bacteria, insect and plants in the soils, ठीक है ना। तो ये किस सॉइल में डाल दिया जाता है और जड़ों में पाए जाने वाले बैक्टीरिया, फंगाई, नीमाटोड्स वगैरह हैं, इनके ऊपर असर करता है। बिकॉज दे आर गैसेस, क्योंकि ये गैस के रूप में बदल जाता है, they move from soil into the air, ये सॉइल से एयर में आ जाता है एंड एक्सपोज पीपल लिविंग और वर्किंग नियर बाय। जो आसपास के लोग काम कर रहे हैं उनको भी, वो लोग भी क्या करते हैं, इसको सूंघ लेते हैं। Commonly used soil fumigants in California include one three dichloropropene, chloropicrin, metam sodium, metam sodium, metam potassium. जो कॉमनली हम लोग फ्यूमिगेंट इस्तेमाल करते हैं ये उसके नाम दे दिए हैं यहाँ पर, ठीक है। आगे देखते हैं, इसके सिम्टम्स की बात कर लेते हैं हम लोग। तो symptoms of fumigant exposure include irritation of skin, skin में इरिटेशन जलन जैसी हो जाएगी, आंखों में जलन जैसी होगी और लंग्स में, ठीक है, एक्सट्रीमली इरिटेटिंग टू आई, आंखों में बहुत ज्यादा जलन पैदा करेगा, इरिटेट करेगा बहुत ज्यादा, एंड लंग्स, अच्छा वो रिपीट हो गया मेरे ख्याल से, क्लोरोप्रीन एंड क्लोरोपिक्रीन, और ये जो होते हैं मेटम सोडियम और मेटम पोटेशियम, नाम दे दिया कि कौन क्या कर रहा है, कहीं ना कहीं दोनों का सेम ही है, इरिटेशन ऑफ स्किन, आई और लंग्स, दोनों में सेम ही लक्षण आ रहे हैं। Dichloroprene, metam sodium and metam potassium are all cancer causing chemical and metam sodium causes reproductive harm. तो कहीं ना कहीं देख रहे हो तुम लोग, चीजें कॉमन आ रही है, cancer, reproductive harm, cancer, reproductive harm, तो इन्हीं को दिमाग में सेट कर लो, सब में ये लिख के आ जाना है। In countries where fumigant use is high, premature birth is more common than in countries with low fumigant. Jin country में फ्यूमिगेंट बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है वहां क्या प्रीमेच्योर बर्थ हो रही है, नौ महीने की जगह बच्चा आठ महीने में ही पैदा हो जा रहे हैं, ठीक है, साढ़े सात महीने में, साढ़े आठ महीने में पहले ही बच्चे पैदा हो जा रहे हैं, प्रीमेच्योर। तीसरी कैटेगरी आती है पायरेथ्रॉइड्स, ठीक है। These insecticides are synthetic chemical, ये कैसे हैं, synthetic chemical that are structurally similar, uh, similar to botanical compound but have been designed to be more persistent. ये कहीं ना कहीं बॉटनिकल कंपाउंड्स के समान तो है, ठीक है, मान लिया अच्छी बात है, लेकिन मोर परसिस्टेंट, बहुत लंबे समय तक टिका रहता है, ये बना रहता है, जल्दी से खत्म नहीं होता है। बात समझ में आ रही है। They are toxic to nervous system, nervous system के लिए टॉक्सिक है, and are concern That during pregnancy a fetus is not able to efficiently break down these chemical, है ना। प्रेगनेंसी टाइम पे जो बच्चा होता है, अगर प्रेग्नेंट लेडी ने खा लिया तो बच्चा इस केमिकल को इजीली ब्रेक नहीं कर पाता है, मोर परसिस्टेंट है ये। Symptoms of pyrethroid poisoning include tremors, salivation, saliva निकलता है, ट्रीमर वही झटके वगैरह आएंगे, सरदर्द होगा, फटीग, थकान लगेगी, वॉमिटिंग आएगा, स्टिंगिंग एंड इचिंग स्किन, सुई जैसे चुभिएगी या खुजली होएगी, एंड इनवॉलेंट्री ट्विचिंग, अपने आप हाथ पैर फड़कते हैं, ठीक है, इनवॉलेंट्री ट्विचिंग। हर शब्द के बाद में उसकी हिंदी बताता हूं, ध्यान रखना। Many pyrethroids also cause long term healthy problem, long term health problem भी करता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल रेसमेथ्रिन पायरेथ्रोइड की वैरायटी है, causes both cancer and reproductive harm, देखो यहां पे भी आ गया, ठीक है, ध्यान रखेंगे रेसमेथ्रिन ये दोनों काम कर रहा है। Cypermethrin, fenvalerate and deltamethrin all causes genetic damage, देखो जेनेटिक डैमेज भी आ गया यहां पर, तो ध्यान रखेंगे, इसलिए इंपॉर्टेंट होगा ये वाला पॉइंट, ठीक है ना। एंड रिप्रोडक्टिव हार्म, तो जेनेटिक डैमेज कौन करता है हमारे पास, केवल और केवल पायरेथ्रोइड कर रहे हैं। क्लियर है बातें। Data from the Center of for Disease Control and Prevention National Biomonitoring Program link pyrethroid exposure to heart disease, है ना, वो ये भी कहती है कि वो हार्ट डिजीज भी कर रहा है। तो कहीं ना कहीं पेस्टिसाइड के साथ सारी डिजीज जो है एक ही बार में याद करके सब में लिख देनी है, तो वो सारा तो लोग कहोगे सर यही पहले बताए थे, ठीक है, लेकिन हमें समझना पड़ेगा उसमें कुछ केमिकल भी थे, ठीक है ना, ये याद कर लोगे और यही फिर सब में अगर लिख दोगे तो काम चल जाएगा। लेकिन कुछ खास खास बातें किसी के अंदर आई हैं, जैसे जेनेटिक वाली आई है, ठीक है, उसके अंदर हमारा आर्सेनिक और सल्फर आ गया था, वो खास खास चीजें तुम्हें याद रखनी है। क्लियर है बातें, ठीक है। चले ये देखो, ये तो कॉमन ही हो गया, क्लियर है। चलो नेक्स्ट आते हैं। फिफ्थ है हमारे पास जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड। अब आ गया हमारे पास ये जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, है ना। अगर क्लास ट्वेल्थ में जेनेटिक बायोटेक्नोलॉजी है ना, क्लास ट्वेल्थ में थी अपने पास, याद है क्लास ट्वेल्थ में क्या है, बायोटेक्नोलॉजी पढ़ी है क्लास ट्वेल्थ की, क्लास ट्वेल्थ में बायोटेक्नोलॉजी पढ़ी होगी, है ना। तो वही बायोटेक्नोलॉजी है यहाँ पे। फूड के अंदर हमने क्या करा, जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, उसके जीन्स वगैरह चेंज करके हमने क्या कर दिया, फूड को मॉडिफाई कर दिया है। यहां पर हमने जेनेटिकली चेंजेस ला करके फूड के अंदर न्यूट्रिएंट्स को बढ़ाने की कोशिश की है। बात समझ में आई? आओ समझते हैं अब इसको फटाफट। क्या कह रहा है, जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, या इसको हम जीएम फूड भी कहते हैं, also known as genetically engineered food. Engineering की गई है इनके जीन्स को चेंज करने के, क्या की गई है, इंजीनियरिंग की गई है। इसको जी फूड भी कहते हैं और बायो इंजीनियर फूड भी कहते हैं। Are food produced from organisms that have had changes introduced into their DNA.
ऐसे प्लांट्स या ऑर्गेनिज्म जिनके डीएनए में चेंज कर दिया, मान लो मिल्क आ रहा है, पढ़ा होगा रोजी काउ के बारे में तुम लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में, उनके डीएनए में चेंज करने के बाद जो हम लोग फूड पा रहे हैं उसको हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड कहते हैं, ठीक है। उनके डीएनए में चेंजेस कर दिया using the method of genetic engineering. Class twelfth याद आ गई होगी, और जो लोग आ, क्लास ट्वेल्थ पढ़े हुए काफी टाइम हो गया है तो कोई बात नहीं, अब समझ लो जीन्स में चेंज करके, अब ऐसा समझ लो कि आ, किसी को अंदर जीन्स के अंदर चेंज कर देंगे हम लोग, तो उसके अंदर वो मान लो जैसे रोजी काउ का एग्जांपल है क्लास ट्वेल्थ का, हम लोग रोजी काउ के अंदर जीन्स को चेंज करके उसके दूध को ह्यूमन मिल्क के इक्वल लेके आए, उसका दूध काफी ज्यादा ह्यूमन मिल्क के जैसा हो गया था, ठीक है ना। अब अगला डेफिनेशन देखें, <clears throat> Genetically engineered foods have had their DNA changed using genes from other plants. तो कह रहा है जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड फूड्स होते हैं have had their DNA change, उनका डीएनए चेंज कर दिया जाता है यूजिंग जीन्स, जीन्स का इस्तेमाल करके जो कि दूसरे प्लांट से एनिमल से लेकर के हम उसके अंदर डाल देते हैं। Scientist take the genes for a desired trait. Scientist एक ट्रेट का ट्रेट मतलब एक खास लक्षण वाला जीन्स लेगा, अच्छा ये जीन्स ये वाला केमिकल बनाता है तो हम ये वाला इसके अंदर डाल देंगे, तो एक खास जीन को लेता है इन वन प्लांट और किसी एनिमल से, एंड दे इंसर्ट डाल देते हैं उस जीन्स को into the cell of another plant और एनिमल। पूरी प्रोसेस यहाँ पे हमारे में नहीं है अभी, ठीक है ना, प्रोसेस पूरी क्लास ट्वेल्थ में थी, और जब प्रोसेस पूरी प्रोसेस वाला पार्ट आएगा तो उसको समझेंगे, है ना। अभी यहाँ पे प्रोसेस नहीं समझने की कैसे होता है, सिर्फ समझना है कि जीन्स की टुकड़े को काट करके लगा दिया जाता है, इतना समझो केवल। Genetic engineering can be done with plants, animal, bacteria and other very small organism. Genetic engineering हम लोग किसके साथ कर सकते हैं? प्लांट के साथ, एनिमल के साथ, बैक्टीरिया के साथ, या कुछ और दूसरे छोटे ऑर्गेनिज्म हैं उनके साथ हम डीएनए में छेड़छाड़ कर सकते हैं। ह्यूमंस के ऊपर बैन कर दिया गया है, ठीक है ना, कुछ सिक्योरिटी पर्पज से। Genetic engineering allow scientist to move desired genes, ठीक है ना। जेनेटिक इंजीनियरिंग से साइंटिस्ट कैपेबल हो जाते हैं कि डिजायर्ड जीन, जो जीन चाहते हैं उसको मूव करा सकें फ्रॉम वन प्लांट और एनिमल इनटू द अनदर। एक प्लांट से दूसरे प्लांट में हम लोग उसको शिफ्ट कर सकते हैं। Genes can also be move from one animal to a plant और वाइस वर्सा। हम लोग प्लांट से एनिमल में या एनिमल से प्लांट्स के अंदर भी जीन्स को बदल सकते हैं, डाल सकते हैं, ठीक है। Another name for this is genetically modified organism, और दूसरा नाम क्या है इसका, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म और जीएमओ। तो देखो तुम्हें यहां दिखाता हूं, यहां पर जेनेटिकली मॉडिफाइड का मतलब क्या हो गया। क्या तुमने कभी सुना या देखा है क्या कि आलू के साथ साथ जिस पेड़ पे आलू लग रहे हैं उसी में टमाटर भी लग रहे हैं? शायद देखा हो, शायद सुना हो, मैं दिखा देता हूं, ठीक है, मजा आएगा। तो यही है जेनेटिक इंजीनियरिंग जो आजकल की जा रही है, और मैं यहां तुम लोगों को ले चलता हूं अपने इंटरनेट पर, ठीक है। और टोमेटो, पोमैटो है, सॉरी, तो मैं तुम्हें उसकी इमेज दिखाता हूँ। देखो, ये देखो, देख रहे हो, लुक, सेम प्लांट, जड़ों में आलू और ऊपर टमाटर, तो एक ही पौधे को उतनी फसल उतनी केमिकल से हम लोगों ने टमाटर भी पाए और आलू भी पाए, बट ये अभी उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ। मैं जस्ट एक एग्जांपल देने के लिए तुम लोगों को दिखाया है, ठीक है, कि ऐसा पॉसिबल है। यही है जेनेटिक इंजीनियरिंग। हमने जीन्स बदल दिए, आलू के पौधे में टमाटर लग रहे हैं, या यूँ कह लो कि टमाटर वाले में हमने आलू लगा दिया, पोमेटो कहा जाता है इसे। बात समझ में आई? यही है जेनेटिक इंजीनियरिंग। क्लियर है? चलिए हम लोग अपने टॉपिक पर आगे आते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या है, another name for this is genetically modified organism. ऐसे ऑर्गेनिज्म या प्लांट्स को हम लोग क्या बोलते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड बोल देते हैं। अब आगे आते हैं, the process to create GE food is different than selective breeding. Breeding जो होता है ना, ब्रीड करवाते हैं, इस वाले को ले लिया एनिमल को, इसको ले लिया, आपस में क्रॉस करा दिया, उनके बच्चे हुए, फिर उनको क्रॉस कराया, उससे थोड़ा सा अलग होता है ये। This involve selecting plant और animal with desired trait and breeding them over the time. This result in offspring with those desired trait. Normal breeding में क्या होता है, हम लोग ब्रीड कराते रहते हैं, कराते रहते हैं, फिर एक टाइम के बाद कुछ सालों के बाद उनके बच्चे फिर ठीक वैसे होने लगते हैं। लेकिन जीन्स में, जीन्स वाले में ऐसा नहीं है, उसमें हम सीधे सीधे जीन्स ही बदल देते हैं। आगे आते हैं, one of the problem with selective breeding is that it can also result in trait that are not desired. जब ब्रीड करवाते हैं तो उसमें कई बार ऐसा हो सकता है कुछ मान लो बीमारी वाले जीन्स आ गए एक साथ, तो उनके बच्चों में वो बीमारियाँ होंगी होंगी, है ना, जिसे हम डिप्रेशन कहते हैं, तो ऐसे लक्षण भी हो सकते हैं, तो इसीलिए ये इसका ड्रॉबैक है। बट जो genetic engineering allow scientist to select one species gene to implant, ठीक है ना, यहां पर हमारे पास एक चॉइस होती है जेनेटिक इंजीनियरिंग में, हम वही जीन्स लेकर के आ जाएं। This avoid introducing other genes, इससे हम क्या दूसरे जीन्स से बच जाते हैं, वो नहीं आते हैं जो हम नहीं चाहते हैं। Genetic engineering also help speed up the process of creating new food with desired trait. अच्छा, जेनेटिक इंजीनियरिंग में हम लोग काम जल्दी जल्दी कर सकते हैं। नॉर्मल ब्रीडिंग में क्या है, पहले मीटिंग कराएँगे, फिर फसल उगेगी, फिर ब-, उनके बीज बोए जाएँगे, तब जाकर के काम होगा। तो अब यहाँ पर कुछ प्रोस एंड कॉन्स हैं, यानी कि एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज क्या है इनका जीएमओ का, ठीक है। तो क्या क्या है, GMO can help us to increase crop yield, फसल की पैदावार बढ़ जाती है। Use of genetically modified organism can reduce the global hunger problem. अब क्या है, हम लोगों ने देखा होगा कि पहले जो थे हमारे पास बीज, गेहूँ के बीज ऐसे थे, या तो बहुत लंबा था या बहुत छोटा और मोटा था। हमने इन दोनों को मिला करके एक ऐसा बीज बना लिया, मोटा और लंबा। अब उतनी फसल में हमको ज्यादा गेहूँ का, ज्यादा गेहूँ मिल जाता है। इससे क्या है, ग्लोबल ग्लोबल हंगर है ना, जो एक भुखमरी है उससे हम लोग काफी हद तक निपट पाए हैं। More people may get out of poverty, ज्यादा लोग गरीबी से मतलब पॉवर्टी से बाहर आ पाए हैं। जीएमओ में contain higher amount of beneficial substance, genetically modified organism के अंदर जो फूड आता है उसके अंदर हो सकता है ज्यादा प्रोटीन या न्यूट्रिएंट्स पाए जाएं। Can make plants more resistant, इसकी हेल्प से हम लोग प्लांट्स को ऐसा बना देते हैं कि उस पर कीड़े, पेस्ट और वीड वहां पे आसपास नहीं उगते हैं, तो हमको केमिकल कम इस्तेमाल करना पड़ेगा। जीएमओ में help to lower food prices, इससे फूड के दाम में कम कमी आई है। एफिशिएंट लैंड यूज, कम जगह पे ही ज्यादा पैदावार हो जाती है। इजी टू कल्टीवेट जीएमओ, इनको कल्टीवेट करना आसान होता है। Less work is needed in agriculture, agriculture में बार बार उतना पानी या केमिकल नहीं छिड़कना है, आ, क्या कहते हैं जो अपना खाद वगैरह होता है। Taste of food may be improve through GMO, food का टेस्ट ही बदल सकते हैं। We can serve water in agriculture process, ठीक है। वी इस तरह से हम लोग सेव कर सकते हैं पानी को। जब पहले पता चला जो फसल पहले वाली थी उसमें चार बार पानी देना पड़ रहा है, अब दो ही बार देना पड़ रहा है। Longer shelf life of genetically modified, इनकी जो लाइफ होती है लंबे समय तक ये खराब नहीं होते हैं। अब इसके डिसएडवांटेज क्या क्या है। रिलीजियस कंसर्न रिगार्डिंग जीएमओ, है ना। अब एक का जीन्स दूसरे में डाल रहे हो तो रिलीजियस कंसर्न, अब रिलीजन तो भैया देखो हर जगह कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम रहती है। Human should not play God, इंसान को भगवान की तरह नहीं प्ले करना चाहिए, है ना। वही वाली बात आ गई कि भाई तुम उससे छेड़खानी क्यों कर रहे हो जो कुदरती चीज है। स्प्रेड ऑफ, ये तो कोई मतलब हो गई एक तरह से हम कह सकते हैं एक जस्ट थॉट आ गया ये स्प्रेड। अब मेन साइंटिफिकली क्या प्रॉब्लम है, spread of serious epidemic and pandemic, हो सकता है कोई खतरनाक बीमारी फैल जाए। May we may underestimate the risk of GMO, हमें उनका रिस्क नहीं पता अभी कि हम जो कर रहे हैं जीएमओ का, इनका क्या कोई साइड इफेक्ट भी है। ऑब्वियसली चीजें, हर चीज का साइड इफेक्ट तो होते हैं। Possible safety issue of GMO, हमें उसकी सेफ्टी का मत, सेफ्टी का भी नहीं पता अभी तक कुछ। जीएमओ में also alter the DNA of natural plant, अब नेचुरल प्लांट का डीएनए भी बदल जाता है, उससे हो सकता है कोई खतरनाक केमिकल बनना स्टार्ट हो जाए इसके अंदर। Allergic reaction related to GMO, कुछ एलर्जिक रिएक्शंस भी होती हैं। जीएमओ में have the potential to alter our DNA, उसके अंदर क्षमता है जीएमओ के अंदर कि वो हमारे डीएनए को भी चेंज कर दे। May make us more vulnerable to serious disease, हो सकता है जो जीएमओ वाले जीन्स वाला हम खा रहे हैं वो हमको किसी खास बीमारी के लिए वो कर दे, जिससे कि हमको बीमारी जल्दी जल्दी हो जाए या आराम से हो जाए। Insufficient objectivity related to GMO, GMO को लेकर के डाटा जो है वो बहुत कम है हमारे पास, या ऑब्जेक्टिव है जो उसका ऑब्जेक्टिव पर्पस जो है उसके वो इनसफिशिएंट है, पर्याप्त नहीं है। Use of GMO is not natural, ये कुदरती नहीं है। May lead to antibiotic resistance, इससे ऐसा हो सकता है कि जो बैक्टीरिया वगैरह है या बहुत सारी चीजें वो एंटीबायोटिक के लिए रेजिस्टेंट हो जाएं। GMO levels are often missing और मिसलीडिंग, जीएमओ के जो लेवल्स होते हैं वो मिसिंग होते हैं प्रोडक्ट के ऊपर या मिसलीडिंग होते हैं कई बार, ठीक है। तो ये हो गया एडवांटेज और डिसएडवांटेज। तो हमको यहाँ पर एडवांटेज डिसएडवांटेज का इतना नहीं चाहिए था। हम लोग आते हैं अपना नेक्स्ट जो ऊपर बातें लिखी थी वही बातें, अच्छा हाँ ठीक है, एडवांटेज डिसएडवांटेज हो गया इसका, वो वहां पर हो गई है। अब यहाँ पर हम इसको इस तरह से समझ लेते हैं कि क्या है इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज। तो एडवांटेज क्या है, according to biochemical research genetically modified crops are designed to be extra fast growing, बहुत तेजी से ग्रो करती हैं ये, मेन मेन पॉइंट लिखते चलेंगे। Extra fast growing, extra resistant to pest, pest जल्दी से नहीं लगते इनके ऊपर, एक्स्ट्रा हेल्दी बहुत अच्छे होते हैं। Scientist select the best characteristic to include in genetically modified crops, scientist सबसे अच्छे जीन सिलेक्ट कर करके क्रॉप बनाते हैं, and hence they are many advantage to it they are. इस तरह से उनके पास काफी ज्यादा एडवांटेज हैं जीएमओ के। अब क्या क्या एडवांटेज हो सकते हैं आओ समझते हैं। फ्यूअर पेस्टिसाइड, हमें पेस्टिसाइड बहुत कम डालना पड़ेगा। Genetically modified crops are altered so that they are less susceptible to pest and insect, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं, वो बदल चुके हैं, तो अब हम क्या है कि उनको कीड़ों मकोड़ों का उनके ऊपर असर कम होगा। These crops come with a natural pesticide, इनका तो जीन्स बदला हुआ तो नेचुरली पेस्टिसाइड है ये, ठीक है। And hence there is no need for spraying harmful pesticide, अब हमें अलग से पेस्टिसाइड रखने की जरूरत नहीं है। Since few pesticides are used there is a low health risk for people. अब हमको पेस्टिसाइड कम छिड़कना पड़ेगा तो लोगों की हेल्थ पर उतना असर नहीं पड़ेगा पेस्टिसाइड का, ठीक है। By consuming these crops and minor environmental damage, और एनवायरमेंट का भी कोई डैमेज ज्यादा नहीं होगा। Cheap, genetically modified crops are farm to grow resourcefully, this help farmer produce the same amount of food using less labour. अब उतना ही यहां पे क्या, genetically modified crops are farm to grow resourcefully, काफी ज्यादा मात्रा में पैदा करते हैं, ठीक है। This help farmer produce same amount, अब उतना ही अमाउंट उनको क्या है, फूड यूजिंग लेस लेबर, अब उनको लेबर कम लग रही है, पानी कम लग रहा है, लेबर कम लग रहा है, खाद कम लग रहा है, लेस पानी, and a very minimum amount of pesticide compare to the other conventional crop, जो दूसरी आम क्रॉप थी उनसे कम हर चीज हो गई। Because few resources are required, अब क्यों कम ही रिसोर्स चाहिए for production, food producers also charge lower price for this food, अब उसके क्या है, रेट भी सस्ते हो जाते हैं जब बेचते वक्त। रिच इन न्यूट्रिएंट्स, अब मैंने बताया था ना इसके जीन्स चेंज हो गए तो इसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं। Some specific genetically modified crops are designed for providing more nutrients like minerals और विटामिन, है ना। कुछ के अंदर हम लोगों ने मिनरल्स और विटामिन को भी बहुत ज्यादा ऐड कर दिया है। These crops can significantly help in those region where people often suffer from nutritional deficiency. अब जहां पर न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी बहुत ज्यादा पाई जाती है, कुछ कंट्रीज अगर ऐसी हैं तो वहां पर ऐसे फूड की सप्लाई करने से क्या है, वो एक सिंगल फूड ही कई सारे न्यूट्रिएंट्स की कमी को पूरा कर देता है, तो रिच इन न्यूट्रिएंट्स हैं। इंक्रीज यील्ड, पैदावार बढ़ जाती है। Genetically modified crops are prepared to be resistant to disease due to their genetic modification. This improve their sustainability and also increase yield, है ना। अब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या है, वो ऐसी बनाई गई है कि उनको बीमारियां नहीं होती है, ठीक है, जिसकी वजह से सस्टेनेबिलिटी वो लंबे समय तक टिकी रहती है और पैदावार बढ़ जाती है। Due to increase yield these crops can provide food for a स्विफ्टली इंक्रीजिंग पॉपुलेशन है ना, इसकी वजह से हम लोग क्या है, ज्यादा खाना पैदा कर सकते हैं, जिस जो कि लगातार पॉपुलेशन बढ़ रही है उसके लिए the production is more in small land area, थोड़े से लैंड एरिया में ही प्रोडक्शन हम ज्यादा कर लेते हैं। अब डिसएडवांटेज, वही सारी बातें आ जाएंगी यहाँ पर। डिसएडवांटेज में क्या आएगा, Genetically modified crop offer many advantage by reducing cost and producing crop with increased yield, but they also have certain disadvantage. कुछ इसके डिसएडवांटेज भी हैं। They are increase antibiotic resistance. While creating genetic modified crop, जब हम क्रॉप को बना रहे हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड कर रहे हैं, scientist insert certain additional genes, कुछ जीन डालते हैं फॉर स्पेसिफिक मॉडिफिकेशन, कुछ मॉडिफिकेशन करने के लिए। While inserting new DNA, जब नया डीएनए डाल रहे हैं into the cell of plant, an additional gene is added to the, uh, to that makes the cell have resistant to antibiotic. इसकी वजह से अब सेल क्या हो गया, एंटीबायोटिकल रेजिस्टेंट हो जाता है। Then an antibiotic is used to kill off any plant cell that did not take in the new DNA successfully. ठीक है ना, अब अगर किसी एंटीबायोटिक से हम उस सेल को किल करने की कोशिश करेंगे तो वो उससे मरेगा नहीं। ये एक इसका साइड इफेक्ट है। Allergic reaction, genetic modified crop can cause allergic reaction, है ना, ये फसलें खाने से कई बार एलर्जिक रिएक्शंस होती हैं कुछ लोगों में। Since genetically modified crops contain the DNA of other organisms, क्योंकि इनके अंदर दूसरे डी-, अ, ऑर्गेनिज्म का डीएनए होता है, the new DNA will likely activate allergic reaction. जो नया डीएनए हमने खाया है उसकी वजह से एलर्जिक रिएक्शन कई बार क्रिएट हो जाता है लोगों में, जो कि पहले नहीं था, पहले उसी खाने को खाने से नहीं होता था, अब होने लगा है। Toxin production, genetically modified crop may have increased toxin production at level levels already harmful to humans, है ना। जब जीन्स बदले गए हैं तो टॉक्सिन लेवल भी जो प्रोड्यूस अगर होता था तो वो लेवल भी क्या है, बढ़ गया अब। These toxins are produced either due to the damage of the gene while inserting into the DNA. अब कई बार क्या होता है, कुछ जीन्स डैमेज हो जाते हैं जब डाल रहे हैं, इस प्लांट के अंदर के जीन डैमेज हो गए हैं, जिसकी वजह से अब टॉक्सिन बनाने लगा प्लांट वो, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। तो कह रहा है these toxins are produced either due to, या तो डैमेज हो जाते हैं genes while inserting into DNA of another plant, और when the gene inserted is not accepted by the receiving organism. कई बार क्या होता है वो ऑर्गेनिज्म उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा तो टॉक्सिन बनाने लगता है, तो इसकी वजह से जब हम उसको खाएंगे तो हमारी बॉडी में भी टॉक्सिन आएंगे। Thus consuming these food with toxin can cause harm to one's health, किसी की हेल्थ को ये नुकसान कर सकता है, ठीक है। फिर हमारे पास फोर्थ पॉइंट है रिड्यूस्ड न्यूट्रिशनल वैल्यू। अभी पीछे पड़ा था न्यूट्रिएंट वैल्यू बढ़ गई है, न्यूट्रिएंट घट गई, ये क्या चक्कर है आप समझते हैं। There are reports that certain genetically modified foods are void of nutritional value as genetic engineering focuses more on improving and increasing production. हमारा मेन मुद्दा क्या है कि पैदावार बढ़े। पहले उतनी खेती में अगर द-, आ, पाँच टन गेहूं हो रहा था अब दस टन हो जाए, तो पैदावार बढ़ाने के चक्कर में कई बार क्या है उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू खत्म हो जाती है। एक्सटेंडिंग द लाइफ स्पैन, उसकी जिंदगी बढ़े, ठीक है, एंड प्रिवेंटिंग पेस्ट। तो हमारा अल्टीमेट मुद्दा क्या है, फसल खराब ना हो, फसल की पैदावार बढ़ जाए और कीड़े मकोड़े ना लगे, ठीक है। और ये सब करते वक्त होता क्या है, कई बार उसके अंदर की न्यूट्रिशनल वैल्यू खत्म हो जाती है। While making crop more resistant to pest, it is also seen that, ये देखा गया है, there is a reduction in the antioxidant phytochemical. कई बार उसके एंटीऑक्सीडेंट फाइटोकेमिकल भी कम हो जाते हैं, यानी कि हम लोग एक चीज अच्छी कर रहे हैं तो कई बार उसकी दूसरी चीज क्या होती है, खराब हो जा रही है। क्लियर है बातें? तो ये सारी बातें थी आज के लेक्चर की। थोड़ा सा लेंदी था, चीजें सारे जानते थे तुम लोग, बस थोड़ा सा हमें समझना था। और तुम लोगों को कौन बचाएगा? <laughs> ठीक है, कोई नहीं बचाएगा, तुम लोगों को तुम्हारी पढ़ाई बचाएगी और उसमें हेल्प करेगा मेरा ये ऐप mind nurture, ठीक है ना। ये ऐप अब गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, ठीक है, आ, यूज कर सकते हो इसका। ये मेरा कॉन्टैक्ट है, किसी प्रॉब्लम के लिए मुझे कॉल कर सकते हो। और तुमको पता ही है एक चीज क्या करनी है, पढ़ते रहना है और रिवाइज करते रहना है। ये वाला लेक्चर तो समझ रहे हो, बेसिक सा था, ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं इसमें करना, मेन मेन पॉइंट्स अलग से छांट लेने हैं, ठीक है। मैं बताता रहता हूँ किस तरह से पॉइंट छांटने हैं इसके अंदर, ठीक है। तो क्या करना है, पढ़ना है और <laughs> रिवाइज करना है। ओके, ऑल द बेस्ट।